Welcome dear students, आज हम लोग पढ़ेंगे the Delhi Sultanate part two. हम लोगों ने पिछले वीडियो में पार्ट वन को पढ़ा, जिसके अंदर की हम लोगों ने किस तरीके से स्लेव डायनेस्टी या कह सकते हैं कि Delhi Sultanate का स्थापना हुआ और स्लेव डायनेस्टी को वहाँ पे पढ़ा। यहाँ हम लोग पढ़ेंगे जो Khaljis थे, Khalji डायनेस्टी और जो tughlaq dynasty थे उसको पढ़ेंगे। इस चैप्टर के अंदर जो हमारा टॉपिक्स होगा वो होगा, सबसे पहले हम लोग ओवरव्यू लेंगे कि क्या-क्या हुआ है ना स्लेव डायनेस्टी के बाद या स्लेव डायनेस्टी में, जिससे Khalji की तरफ हम लोग देखेंगे, बढ़ेंगे। सबसे पहले ओवरव्यू होगा, फिर हम लोग Khalji डायनेस्टी के बारे में पढ़ेंगे, किसने स्थापना की और कौन-कौन फेमस रूलर्स हुए। फिर tughlaq dynasty के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे उनका स्थापना हुआ, कितने रूलर्स आए। फिर पढ़ेंगे हम लोग Delhi Sultanate का एक्सपेंशन, है ना, इन दोनों डायनेस्टीज़ के अंदर कहाँ कहाँ तक Delhi Sultanate फैला। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे राजस्थान का कॉन्क्वेस्ट, कैसे उन लोगों ने राजस्थान का कॉन्कर किया। फिर डेक्कन और साउथ इंडिया में Delhi Sultanate का कॉन्क्वेस्ट हुआ है उसको पढ़ेंगे। फिर हम लोग कुछ इंटरनल रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ेंगे जो, जो कि अलाउद्दीन ने लाया, market control and agrarian policy of Alauddin, ठीक। और फिर कुछ एक्सपीरियंस पढ़ेंगे जो कि मोहम्मद तुगलक ने किया था ना, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, वो सक्सेस हुआ कितना, कितना फेल हुआ, वो सब चीज़ को पढ़ेंगे। और सबसे एंड में होगा Delhi Sultanate का डिक्लाइन और उसका डिसइंटीग्रेशन, that means कि मोहम्मद तुगलक के बाद ना, फिरोज़ तुगलक और फिर उसके सक्सेसर्स का क्या हुआ ना, और किस तरीके से Delhi Sultanate एंड हुआ उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जब बलबन का डेथ हुआ 1286 में, तो उसका एक ग्रैंडसन जो था उसको Delhi Sultanate पे गद्दी पे बैठा दिया गया। पिछले चैप्टर में हम लोगों ने देखा था कि जो प्रिंस मोहम्मद थे, जो कि बलबन ने चुना था अपना आयर एपेरेंट, वो मंगोल के खिलाफ लड़ाई में डेथ हो गया था उनका, ठीक है। और जो दूसरे सन थे बुगरा खान, वो जो है बंगाल में ही रूल करना चाहे, Delhi Sultanate के थ्रोन पर बैठने की कोई ख्वाहिश नहीं रखे, वहीं पे वो रूल करते रहे, इंडिपेंडेंट है ना, बंगाल को इंडिपेंडेंट स्टेट घोषित करके वहीं पे वो रूल करते रहे। तो हुआ क्या ना कि ये जितने भी जो तुर्की, जो टर्किश क्लैंस आए थे उसमें स्लेव डायनेस्टी जो है आगे बढ़ा, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी क्लैंस थे ना जिन्होंने Delhi Sultanate के पावर स्ट्रगल में मदद किया था।
ठीक है, उनको इस्टेब्लिश होने में मदद किया था, लेकिन कभी भी उनको रिकग्निशन नहीं मिला, जैसे कि Khaljis थे। ठीक है, Khaljis थे, इनको कभी भी सफिशिएंट रिकग्निशन दिल्ली में नहीं मिला, वो बंगाल में ही लड़ते रहे, है ना। हम लोगों ने देखा था किस तरह से जो Khaljis थे उन्होंने दिल्ली में Delhi Sultanate को बंगाल में, है ना, और बिहार के रीजन में इस्टेब्लिश करने की कोशिश की थी, तो उनको कभी भी सही रिकग्निशन नहीं मिला। इसी टाइप के बहुत सारे भी ऐसे भी टर्किश नोबल्स थे, है ना, टर्किश क्लैंस थे जिनको रिकग्निशन Delhi Sultanate ने नहीं दिया अच्छे से। बहुत सारे जो इंडियन मुस्लिम्स थे उनको, हैं, जितने नोबल्स थे इंडियन मुस्लिम्स के, उनको भी सही तरीके से रिकग्निशन नहीं मिला। और आपको पता ही होगा बलबन ने तो ए, जो एक उनको मतलब बलबन को हटाकर जिस इंडियन मुस्लिम नोबल को ना वहाँ पे गद्दी का वज़ीर बना दिया गया था, तो उसको किस तरीके से खदेड़ के मारा था, तो ये हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा ही है। तो इंडियन मुस्लिम्स भी डिससेटिस्फाइड थे Delhi Sultanate पे, Delhi Sultanate से। बलबन ने जब नसीरुद्दीन महमूद के जितने भी संस थे, आपको पता होगा नसीरुद्दीन महमूद जो थे वो स्लेव डायनेस्टी के आखिरी रूलर थे, रूलर थे, बहुत ही कॉम्पिटेंट नहीं थे, है ना। तो उनके डेथ के बाद बलबन ने गद्दी संभाल ली थी। तो जब उनका डेथ हुआ तो उनके बेटे को बनना चाहिए था, है ना, जो उनका आयर होता उनको बनाना चाहिए था राजा, लेकिन बलबन ने उन सबको साइड करके क्या किया था, खुद राजगद्दी पे बैठ गए थे। तो इससे क्या हुआ कि ये भी एक मैसेज दिया वहाँ के लोगों को कि अगर एक जनरल अच्छा है, सक्सेसफुल जनरल है, तो वो भी थ्रोन को असेंड कर सकता है, थ्रोन पे बैठ सकता है, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, ये जो है ना एक इस्टेब्लिश डायनेस्टी के आयर को साइड करके खुद बैठने का मतलब हो गया कि आगे चल के कोई दूसरे जनरल्स भी ऐसा हिम्मत कर सकते हैं। तो ये एक मैसेज दिया। हमारा जो सेकंड टॉपिक है वो पढ़ लेते हैं, है ना, khalji dynasties के बारे में। तो मैंने पहले कहा कि बलबन ने ये है ना एक तरीके से मैसेज दे दिया था, ठीक। तो हुआ क्या कि जो बलबन के जो सक्सेसर्स थे वो इनकॉम्पिटेंट थे, वो कॉम्पिटेंट थे नहीं। जो Khalji नोबल्स थे उन्होंने रिबेल किया और उनका जो लीडर थे है ना, Jalaluddin Khalji, उन्होंने लास्ट में जाके 1290 में बलबन के जो सक्सेसर्स थे उसको ओवरथ्रो करके गद्दी हथिया लिया, दिल्ली की गद्दी पे बैठ गया, ठीक है। Jalaluddin Khalji हालांकि आपको दिख रहा होगा 1290 से लेकर के 1296 तक ही रूल किया, 6 साल तक का ही रूल था, ठीक है। लेकिन वो पहला रूलर था जिसने ये कहा, जो ये मानता था कि किसी भी जगह पे अगर आपको रूल करना है तो उस जगह पे रूल करने वालों की जो इच्छा है उस हिसाब से होती है, सारा का सारा सारा का सारा जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन होगा है ना वो उस उनके हिसाब से होगा, तो जो एम्पायर होगा, जो किंगडम होगा, वो उसमें पीस बना रहेगा, ठीक है। तो वो पहले रूलर थे जिन्होंने जिनका ये बिलीफ था, क्योंकि इंडिया की जो मेजोरिटी पॉपुलेशन थी वो हिंदूज़ थी, तो कभी भी जो इंडिया के ऊपर एम्पायर इस्टेब्लिश होता वो कभी भी एक इस्लामिक स्टेट नहीं हो सकता, ठीक है। ये इस हिसाब से स्टे मतलब स्टेट इस तरीके से रन करना चाहिए कि जो मेजोरिटी पॉपुलेशन है वो खुश रहे। ठीक है, तो ये पहले रूलर थे जिनका ये भरोसा था, जिनका ये मानना था कि हमको ऐसा करना है। उन्होंने जब वो गद्दी पे आए तो आपको पता होगा कि इन लोगों को भी बहुत बढ़िया रिकग्निशन नहीं मिला था। तो टर्किश नोबल्स का मोनोपोली था Delhi Sultanate में। तो जब ये आए तो जो नॉन टर्किश नोबल्स थे या फिर वो टर्किश टर्किश क्लैंस थे जिनको इस जिनको ज़्यादा रिकग्निशन नहीं मिला Delhi Sultanate के द्वारा, वो सब एकदम खुश हो गए कि चलो अब हमारा राइज होना स्टार्ट होगा। ठीक, तो जलालुद्दीन Jalaluddin Khalji Khalji के आते ही ऐसा नहीं हुआ कि जो टर्किश नोबल्स जिनका मोनोपोली था उसको ऑफिस से साइड कर दिया गया, उनको ऑफिस में रखा गया रखा गया। लेकिन नए नए भी जो नोबल्स थे जिनको इज्जत नहीं मिली थी उस टाइम पे, उनको भी इंक्लूड किया गया, क्योंकि Khalji जो थे वो वो मिक्स्ड ब्लड के थे। ठीक है, वो कंप्लीट टर्किश नोबल्स नहीं थे, मिक्स्ड ब्लड के थे। तो Jalaluddin Khalji ने क्या किया कि उसमें उसको पता उनको पता था कि हमको अच्छे से रूल करने के लिए नोबल्स की हेल्प चाहिए, तो उन्होंने जो नोबिलिटी है उसके गुडविल के लिए, है ना, उनको रिझाने के लिए काम किया कि उन्होंने टॉलरेंस का पॉलिसी अपनाया कि ठीक है आपसे गलती हुई कोई बात नहीं, ऐसा नहीं कि आपसे गलती कैसे होगी मार दिया, विद फैमिली ख़त्म कर दिया, ऐसा भी नहीं। ठीक है, टॉलरेंस का पॉलिसी अपनाया और जो हार्श पनिशमेंट थे उसको अवॉइड किया। ठीक है, ताकि नोबिलिटी खुश हो जाए, थोड़ा घपला कीजिए आप भी इस टाइप से। हम्म उसके बाद 1296 में Alauddin Khalji गद्दी पे बैठता है अपने चाचा Jalaluddin Khalji को, है ना, धोखे से मर्डर करके। ठीक, तो जब अपने चाचा को और जो उस टाइम पे राजा थे उसका जब Alauddin Khalji ने मर्डर किया तो बहुत सारे नोबल्स जो हैं वो रिवोल्ट कर सकते थे, रिबेल कर सकते थे। तो उसने क्या किया, बहुत सारे नोबल्स को, ठीक है, गोल्ड दे करके अपने साइड कर लिया। तो हुआ क्या था कि जब वो अवध का गवर्नर था Alauddin Khalji, तो उसने देवगीर पे हमला किया था डेक्कन के रीजन में, ठीक है, और वहाँ से जितने भी लूटेड सामान थे, जो बूटी थी, है ना, उसको अपने पास रख लिया था और अपने पास रखा था। तो Jalaluddin Khalji ने क्या किया, उसको पता चला कि ऐसा हुआ है, तो Jalaluddin Khalji गया कि चलो हम सुल्तान है भाई, तो ये जितना लूटा माल है वो मेरा। तो Jalaluddin Khalji कारा गया था, ठीक है, अपने भतीजे से मिलने और ये जो ट्रेजर जो लूटा गया था उसका होल्ड लेने के लिए कि चलो ये जो रॉयल ट्रेजर है उसमें चला जाएगा। लेकिन अब Jalaluddin Khalji जो गया था तो उसको पता था कि मेरा भतीजा इस डर से भाग ना जाए कि वो Jalaluddin Khalji जो है आर्मी के साथ आ रहा है और ये ट्रेजर लूट लेगा। तो इसलिए उसने क्या किया, अपने मेन आर्मी को पीछे से रखा और कुछ बॉडीगार्ड्स और कुछ अपने सब जो फॉलोअर्स हैं उन, उसके साथ, सपोर्टर्स के साथ कारा पहुंचा अपने भतीजे से मिलने।
तो भतीजे से मिलते टाइम भतीजे ने उसे साफ कर दिया और गद्दी पे बैठ गया। तो अब इस बीच रिबेल ना हो जाए इसके लिए क्या किया था उसने कि ज़्यादातर नोबल्स को गोल्ड दे करके एकदम पूरा एकदम जो लूटा था उसका कुछ हिस्सा दे करके अपने तरफ कर लिया, और जो नोबल्स जो थे वो रिबेल कर रहे थे उसको बहुत ही हार्श पनिशमेंट दिया। इस तरीके की पनिशमेंट कि आप भी मरेंगे और आपके फैमिली मेम्बर्स को भी मारा जाएगा। समझ में आ रहा है? हर जगह आप देखिएगा कोई भी इंसान का खौफ ज़्यादा बढ़ जाएगा जब वो किसी इंसान की फैमिली तक को मारने की पावर रखता हो। तो कोई भी इंसान अपनी फैमिली को ख़तरा में नहीं डालता तो गलतियाँ नहीं करेगा। तो रिबेल इस तरीके से उसने दबा दिया। इसके अलावा उसने ना कई सारे रेगुलेशंस लगाए ताकि ये जो नोबल्स हैं ये आपस में मिल करके ना मेरे ख़िलाफ़ किसी भी तरह का कॉन्स्पिरेसी षड्यंत्र जो है वो ना रचे। कैसे? तो उसने क्या किया कि जितने भी नोबल्स हैं उसको बैन कर दिया कि आप किसी भी तरह का है ना फेस्टिविटीज़ को होल्ड करेंगे। कहने का मतलब मान लीजिए एक त्यौहार आया तो उस पर कोई प्रोग्राम रख दिए ताकि बहुत सारे नोबल्स जो हैं वो मिले, बातचीत करें, खाए पिए, है ना, एंजॉय करें। इस इन सब चीज़ों को मना कर दिया, ठीक है। और आपस में दो नोबल्स के बीच में मैरिज अलायंसेस को भी मना कर दिया। ये सब अलाउड था अगर आपने सुल्तान से परमिशन लिया था तभी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ कि सुल्तान ने चेक रखा कि यहाँ पे कौन किधर बहक रहा है, ठीक। इसके अलावा उसने किसी भी तरह का इंटॉक्सिकेंट जो है, शराब वराब, इन सबको भी बैन कर दिया और स्पाइज को, जासूस को एम्प्लॉय कर लिया ताकि हर चीज़ की खबर रहे। अब देखिए ये सब चीज़ बहुत अच्छा था, उसके लिए अच्छा था, Alauddin Khalji के लिए बहुत अच्छा था कि उसको इस्टेब्लिश होना था, तो क्योंकि वो धोखे से इस्टेब्लिश हुआ था तो ये सब चीज़ करके उसने अपना पकड़ गद्दे पे बना लिया। लेकिन उसके अगले जनरेशन्स के लिए दिक्कत हो गया, क्योंकि इस तरीके से नोबल्स को दबा दिया गया, नोबल्स ख़त्म कर दिया गया, उसकी वॉइसेस को दबा दिया गया। तो नोबल्स, जो पुराने नोबल्स थे, आपको पता होगा चहलगानी, वो बहुत ज़्यादा ही आग उगलते थे। कहने का मतलब वो जल्दी सपोर्ट ही नहीं करते थे किसी, है ना, लो बॉन्ड को या किसी धोखे से बने हुए राजा को, वो सब रिबेल कर देते थे। लेकिन अब जो नई नोबिलिटी आया उसने ये सीख लिया, क्योंकि अलाउद्दीन ने अपने इस स्ट्रिक्ट मेजर से उन लोगों को ये सिखा दिया कि आप किसी को भी एक्सेप्ट कर सकते हैं जो थ्रोन पे बैठने की ताकत रखता हो, कहाँ से आता उसे कोई लेना देना नहीं, क्योंकि वो आएगा, पावर दिखाएगा, आपको शांत कर देगा। तो एक नई नोबिलिटी तैयार हो गई जो कि डरपोक थी, डर से है ना शांत हो जाने वाली। तो इससे उसके सक्सेसर्स पे खतरा हुआ। तो हुआ क्या, जब उसका डेथ हुआ थर्टीन सिक्सटीन में, तो उसका जो फेवरेट स्लेव था Malik Kafur, उसने क्या किया, अलाउद्दीन के सारे बेटे को साइड किया और जो सबसे छोटा बेटा था, ठीक है, सबसे छोटा भी नहीं कहेंगे, छोटे बेटे में से एक, उसको अलाउद्दीन की गद्दी पे बैठा दिया एज अ पपेट और ख़ुद रूल करने लग गया।
Kafur ने, Malik Kafur ने क्या किया था कि Alauddin Khalji के सभी बेटों को या तो मार दिया, जेल में डाल दिया या अंधा कर दिया और सबसे छोटे बेटे को गद्दी पे बैठा दिया। और ये सब किया, किसी भी तरह का अपोजिशन नहीं हुआ नोबल से। क्यों? क्योंकि Alauddin Khalji ने पहले ही डरा धमका के नोबल्स की एक ऐसी सेना तैयार की, एक ऐसा ग्रुप तैयार किया जो डरपोक थे, तो किसी भी तरह का रिबेलियन वहाँ पे देखने को नहीं मिला। बाद में देखते हैं कि जो Malik Kafur है उसको जो महल के गार्ड्स हैं उन उसके द्वारा मार दिया जाता है। ठीक है, अब ये आ, मौत होने के बाद जो एक है ना खुसरू था, ये खुसरू वो नहीं है जो पोएट है, ये एक हिंदू कन्वर्ट था, मतलब एक लड़ाई में एक बच्चा को जीता गया था और उसको ज़बरदस्ती कन्वर्ट कर करवा दिया गया था। ठीक, तो ये एक हिंदू कन्वर्ट था जिसने फिर गद्दी को हथिया लिया, तो मतलब Malik Kafur को इसी ने मरवाया। अब जब ये गद्दी पे बैठा खुसरू, तो इसके खिलाफ भी नोबल्स ने किसी भी तरह का हंगामा, रिबेलियन नहीं दिखाया, क्योंकि सब शांत थे, सब सीख, सब जो है दबे कुचले थे। अब खुसरू एक हिंदू कन्वर्ट होने के बाद भी उसके खिलाफ किसी भी तरह का आवाज़ नहीं उठाया गया। यहाँ तक कि जो फेमस सेंट थे दिल्ली के Nizamuddin Auliya, उसने भी एक्नॉलेज किया खुसरू के पावर को कि हाँ मतलब आप गद्दी पे बैठने लायक हैं। अब ये कैसे मौखिक रूप से नहीं किया, बल्कि खुसरू ने जब कुछ गिफ्ट्स भिजवाए तो Nizamuddin Auliya ने उसे एक्सेप्ट कर लिया। That means कि Nizamuddin Auliya ने ना लेजि लेजिटिमेट कर दिया खुसरू को कि हाँ आप राजा हैं। ठीक, <clears throat> तो उनके फॉलोअर्स ने भी किया होगा। तो उस टाइम पे हुआ क्या कि दिल्ली की जो पॉपुलेशन थी, जो कि क्या थी, मेजोरिटी मुस्लिम्स थी ना, उसने भी एक्सेप्ट कर लिया। तो इससे ये हम लोगों को देखने को मिलता है कि जनरली होता क्या था कि कोई लो बॉर्न छोटी है ना, छोटी समझ लीजिए कि फैमिली का आदमी जो है जब गद्दी पे बैठ जाए तो लोग रिबेल कर जाते थे, हंगामा हो जाता था, या कोई दूसरे है ना रेस का आदमी समझ लीजिए, दूसरे कास्ट का, इस सब चीज़ से लोग रिबेल कर जाते थे, क्योंकि प्रजा का भी तो ध्यान रखना था, प्रजा में से ही कोई ग्रुप बना करके राजा बन सकता था, तो लोग रिबेल कर जाते थे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, खुसरो के बैठने के बाद लोगों की तरफ से भी किसी तरह का कोई रिबेलियन देखने को नहीं मिला। तो इससे ये पता चला कि अब जो है दिल्ली की जो जनता है वो किसी भी तरीके का रेसिस्ट है ना व्यू नहीं रखती है, एकदम इस मामले में फ्री हो चुकी है, या तो डर से या तो इतना उथल पुथल देख के किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट करने को रेडी हो जाती है। ठीक, तो सब चीज़ शांत था, लेकिन फिर भी थर्टीन ट्वेंटी में है ना एक छोटा सा ग्रुप जो है ऑफिसर्स का, जिसको Ghiyasuddin Tughlaq के द्वारा है ना लीड किया जा रहा था, ये एक समझ लीजिए कि जनरल था Khalji के अंदर। तो उसने क्या किया, उसने एक रिबेलियन स्टार्ट कर दिया, रिवोल्ट स्टार्ट कर दिया in the name of Islam की हम ये जो रूल चल रहा है ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, हम चलो इस्लाम को दोबारा जो है रूल में लाते हैं। और ये कह करके वो एक रिवोल्ट को स्टार्ट किया और डायरेक्ट ओपन चैलेंज कर दिया खुसरो को, और दोनों के बीच लड़ाई हुई। दिल्ली के बाहर एक ओपन एरिया में लड़ाई हुई और उस लड़ाई में खुसरो को हार का सामना करना पड़ा और खुसरो को मार दिया गया। इस तरीके से Ghiyasuddin Tughlaq जो है वो थ्रोन पे बैठ जाता है। तो 1290 से लेकर के 1320 तक का रूल Khaljis का था, 30 साल का रूल रहा। उसके बाद तुगलक्स का रूल आया, तो tughlaq dynasty 1312 से लेकर के फोर्टीन सॉरी 1320 से लेकर के 1412 तक रूल किया। That means कि ऑलमोस्ट 92 ईयर्स रूल किया। इस बीच तीन कॉम्पिटेंट तुगलक रूलर्स हुए। सबसे पहला Ghiyasuddin Tughlaq, दूसरा Muhammad bin Tughlaq जो कि 1324 से 1351 तक रूल किया, और फिर गियासुद्दीन, ये गियासुद्दीन के बेटे थे गियासुद, उसके बाद गियासुद्दीन के भतीजे Feroz Shah Tughlaq जो कि 1351 से 1388 तक रूल किया। ठीक है, ये तीन कॉम्पिटेंट रूलर्स थे, गियासुद्दीन और Muhammad bin Tughlaq. इन दोनों का जो रूलिंग एम्पायर था वो ऑलमोस्ट पूरा का पूरा कंट्री था, इतना एक्सपेंड कर गया था, है ना, जो Delhi Sultanate था। तो वो कह सकते हैं कि पूरा का पूरा जो कंट्री था, इंडिया था, उस पर इन दोनों ने रूल किया। लेकिन जब फ़िरोज़ शाह का टाइम आया तो फ़िरोज़ का जो एम्पायर था वो छोटा था इन दोनों से, लेकिन Alauddin Khalji के टाइम पे जितना Delhi Sultanate एक्सपेंड किया हुआ था उतना बड़ा एरिया पे फ़िरोज़ जो है, Feroz Shah Tughlaq का रूल था। ठीक है, ये आपको दिखा रहा है कि फिरोज़ Feroz Shah Tughlaq तक आते आते डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट हो गया था, Delhi Sultanate टूटना स्टार्ट हो गया था। और फ़िरोज़ के डेथ के बाद Delhi Sultanate जो है वो कई छोटे स्टेट्स में डिसइंटीग्रेट कर जाता है और 1412 तक आखिरी रूलर सर्वाइव करता है तुगलक्स का, और फिर वो ख़त्म, Delhi Sultanate की कहानी साफ। इसी बीच हम लोग देखते हैं 1398 में जो तिमूर है, है ना, उसने दिल्ली पे हमला किया और पूरा का पूरा साफ सफाया कर दिया। ठीक, तो हम कह सकते हैं कि एक्चुअल में जो Delhi Sultanate का रूल एंड हुआ वो 1398 में हुआ, क्योंकि तिमूर ने पूरा डिवास्टेशन ले आया, पूरी तरीके से दिल्ली को बर्बाद कर दिया और Delhi Sultanate का पावर को ख़त्म कर दिया। अब तिमूर जो था वो प्लंडर के नीयत से आया था, वो लूटने के <clears throat> हिसाब से आया था, तो वो लूटा और गया। अगर रूल इस्टेब्लिश करना चाहता तो Delhi Sultanate तभी का वहीं पे साफ था। उसके बाद हम लोगों को तिमूर की डायनेस्टी देखने को मिलती, टिमूरिड्स एम्पायर हम लोग आ जाते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, वो लूटा और गया। तो इसलिए हम लोग देखते हैं इसके बाद भी जो तुगलक्स हैं वो थोड़ा कुछ साल तक रूल करते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं Delhi Sultanate का एक्सपेंशन हो रहा है। ठीक, तो शुरू से ही हम लोग देख रहे हैं कि जो साउदर्न और जो वेस्टर्न राजस्थान का रीजन है वो Delhi Sultanate के कंट्रोल से बाहर रह रहा है। बार बार जा रहे हैं यहाँ के रूलर्स, हमला कर रहे हैं, उन लोगों को घुटने टेकवा रहे हैं, वापस आ रहे हैं, वो रिबेल करके इंडिपेंडेंट हो जा रहे हैं।
कई सारे रूलर्स वहाँ पे Delhi Sultanate के फेल भी कर गए, हार भी गए, कंट्रोल नहीं कर पाए, ठीक है। यहाँ तक कि Jalaluddin Khalji ने भी रणथंभौर को इन्वेड किया, लेकिन बहुत ज़्यादा ही उसको लगा कि ये टफ काम है, इसलिए फिर वो वापस आके रिट्रीट कर लिया। अब ये जो नया फेज़ है Delhi Sultanate के एक्सपेंशन का, एक फेज़ हो गया जो मोहम्मद गौरी के बाद है ना, जो स्लेव डायनेस्टी के अंदर हुआ वो। दूसरा एक्सपेंशन जो मैं कह सकते हैं Delhi Sultanate का मेन एक्सपेंशन था, क्योंकि पहला जो एक्सपेंशन था उसको एक्सपेंशन नहीं समझिए, उसको समझ लीजिए कि अपना रूल इस्टेब्लिश करने का लड़ाई था। अब एक्सपेंशन होगा क्योंकि दिल्ली पे तो रूल हो गया था, दिल्ली के आसपास के रूलर्स एक्सेप्ट मतलब ख़त्म हो चुके थे, सिर्फ यही रूल कर रहे थे। तो अब जो एक्सपेंशन है उसका स्टार्ट हुआ Alauddin Khalji के एक्सपेंशन से, है ना, और जो एंड हुआ इस एक्सपेंशन का वो हुआ Muhammad bin Tughlaq के रेन में ही, क्योंकि कैस हुआ क्या उसके बाद धीरे धीरे डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हो गया। तो मालवा, गुजरात और देवगीर याद रखिएगा, ये तीन रीजन था जो राजपूत के द्वारा रूल किया जा रहा था। राजस्थान का भी रीजन था, लेकिन अभी हम लोग थोड़ा डेक्कन साइड देख लेते हैं थोड़ा, है ना, जो हमारा नॉर्थ वेस्ट का साइड है गुजरात में मेनली मेनली उन इन तीनों रीजन को देख लेते हैं। तो ये तीनों रीजन जो थे आपस में लगातार लड़ाई करते रहते थे, क्योंकि राजपूत के द्वारा रूल कर रहे थे और राजपूत का हम लोगों ने देख चुके देख मतलब पहले देखा है कि राजपूत आपस में ही लड़ रहे थे। क्यों? क्योंकि एक राजपूत अपने आप को सुपीरियर साबित करना चाह रहा था और है ना, दूसरे को हरा करके उसका रूल, उसका जो एम्पायर था वो हथियाना चाह रहा था। तो ये जो राज, राजपूत रूल्ड एरियाज थे ये तीनों आपस में लड़ रहे थे, है ना, पूरे के पूरे रीजन पे अपना रूल इस्टेब्लिश करने के लिए। इतना ज़्यादा वो लोग लड़ाई करते थे कि जब इल्तुतमिश ने गुजरात पे हमला किया था ना, तो उसी टाइम पे मालवा और देवगिर ने भी साउथ से अटैक कर दिया था गुजरात पे, समझ रहे हैं? मतलब ये लोग इतना कॉन्स्टेंटली लड़ रहे थे कि इल्तुतमिश पहुंचा गुजरात को अटैक करने, तो देखा कि साउथ से मालवा और गुजरात भी अटैक कर रहा है इस पर। तो मतलब इतना ज़्यादा लड़ाई कर रहे थे आपस में। ठीक वैसे देवगीर जो था, जो डेक्कन रीजन है वहाँ पे, है ना, मराठा के रीजन में जो है देवगीर, देवगीर तेलंगाना के वरंगल के साथ लगातार लड़ाई पे था और साथ ही साथ कर्नाटक के होयसाला के साथ भी लड़ाई पे था। मतलब इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत ज़्यादा थे और हम लोग आगे देखेंगे इन्हीं सभी की वजह से Delhi Sultanate को एक्सपेंड करने में बहुत आसानी हुआ। तो हम लोगों ने देखा कि देवगीर जो है वो होयसालास के साथ और वरंगल्स के साथ जो है लड़ाई कर रहा है, और जो होयसालास है वो अपने है ना रीजन में पांड्यास के साथ, तमिलनाडु रीजन में पांड्यास के साथ लड़ाई पे है। तो मतलब सारे आपस में इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स किए जा रहे हैं। अब इस राइवलरी से फ़ायदा कौन उठाया? तो ये ऑब्वियसली Delhi Sultanate को फ़ायदा हुआ, क्योंकि उनका कॉन्क्वेस्ट बहुत ईजी हो गया, ठीक है।
तो गुजरात और मालवा का कॉन्क्वेस्ट क्यों ज़रूरी था? गुजरात और मालवा का कॉन्क्वेस्ट इसलिए ज़रूरी था क्योंकि क्यों ये दोनों रीजन जो थे ये फर्टाइल थे, बहुत उपज देते थे और साथ में पॉपुलस थे, ज़्यादा आबादी यहाँ रहती थी, तो ज़्यादा आबादी मतलब ज़्यादा काम और ज़्यादा काम मतलब ज़्यादा टैक्स, ठीक है। इसके अलावा ये दोनों रीजन जो है वेस्टर्न सी पोर्ट्स को कंट्रोल करते थे और जितने भी ट्रेड रूट्स थे इधर के उसको कंट्रोल करते थे। और आपको पता होगा Delhi Sultanate के लिए बाहर से एक तो जो सामान आ रहा है जो कि नोबल्स जिसका यूज़ करेंगे महंगे महंगे सामान का, वो इम्पोर्टेंट था, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट था एक है ना अच्छे घोड़ों का जो सप्लाई है जो कि ईरान के रीजन से, इन सब रीजन से आना है। <clears throat> तो अच्छे हेल्दी है ना अच्छे नस्ल के घोड़े चाहिए होते हैं लड़ाई में, तो उनके सप्लाई के लिए सी पोर्ट पे कब्ज़ा ज़रूरी था। इसीलिए जो Delhi Sultanate था अपने इस हेल्दी है ना और बेस्ट है ना हॉर्स के सोर्सेज के लिए ट्रेड रूट्स पे है ना कंट्रोल करना चाह रहा था और गुजरात और मालवा को इसीलिए उसने कॉन्कर किया। 1299 में Alauddin Khalji ने एक आर्मी भेजा, अपने दो नोटेड जनरल मतलब दो फेमस जनरल्स के अंडर भेजा और गुजरात को इन्वेड किया, ठीक है। ये किस रूट से गए? तो ये राजस्थान के रूट से गए और रास्ते में Jaisalmer को भी कैप्चर किया, ठीक है। अब ये जो है डायरेक्ट नहीं जाके राजस्थान के थ्रू होते हुए गया। तो हुआ क्या कि रूलर जो गुजरात का जो रूलर था रायकरण, उसको पता ही नहीं चला कि कब हमला हुआ। तो सरप्राइज अटैक था, इसकी वजह से रायकरण क्या हुआ, यहाँ से उड़ गया, निकल लिया, भाग लिया, ठीक है। जो चीफ सिटीज़ थे है ना गुजरात के, जो जो ज़्यादा पॉपुलर और ज़्यादा फेमस सिटीज़ थे, वहाँ पे खूबसूरत बिल्डिंग्स थी, खूबसूरत टेम्पल्स थे, इन सबको पूरा का पूरा सिटीज़ को लूटा गया, तोड़ फोड़ मचा दिया गया, डिस्ट्रक्शन कर दिया गया। सोमनाथ मंदिर जो दोबारा बनाया गया था ट्वेल्थ सेंचुरी में ना, उसको फिर से <clears throat> तोड़ दिया गया और फिर से लूट लिया गया, ठीक। क्योंकि मंदिरों में ही ज़्यादा कह सकते हैं कि आपको दान किया जाता था, तो मंदिर उस टाइम पे रिच हुआ करते थे क्योंकि उनके उनको रेवेन्यूज़ भी मतलब कलेक्ट करने का हक था, तो रेवेन्यूज़ कलेक्ट करते थे, बिजनेस करते थे। गुजरात के रीजन में सोमनाथ बहुत फेमस मंदिर था और बहुत बड़ा रीजन उसके अंडर में था, तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे आप कह सकते हैं कि आभूषण रहते होंगे, इसीलिए बार बार वो उस पर हमला होता था ताकि वहाँ से वो सब चीज़ लूटा जा सके। यहाँ भी वही हुआ ना, सोमनाथ को फिर से बनाया गया था तो इस इन्वेजन में फिर से तोड़ दिया गया और सारा का सारा जो लूट था उसको लेकर के वापस ना Delhi Sultanate लाया गया।
अब ऐसा नहीं कि उस टाइम पे जो हमला हुआ सिर्फ मंदिरों को तोड़ा, वहाँ पे जितने मुस्लिम मर्चेंट्स थे कैम्बे में, कैम्बे आपको पता होगा दिल्ली, दिल्ली बोलते हैं गुजरात के रीजन में, जब मुस्लिम ट्रेडर्स आ रहे थे बहुत पहले, तो धीरे धीरे वहाँ पे वो सेटल भी होने लग गए। तो वहाँ पे एक पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट ही बन गया कैम्बे, जहाँ पे मुस्लिम ट्रेडर्स और मर्चेंट्स रहा करते थे। तो इस हमले पे जो मुस्लिम मर्चेंट्स थे उनको भी नहीं बख्शा गया, उनको भी नहीं बच, उनमें उनको भी मार काट कर दिया गया, क्योंकि वो भी अमीर थे और इनको चाहिए था पैसा, तो धर्म जात से ऊपर पैसा, सबको मारा, ठीक है। और सबको मारने के बाद सारा का सारा जो लूट था वो वापस लेकर चले गए। यहीं पे है ना, यहीं पे एक जो हम लोगों ने मूवीज़ में भी देखा है कि जो Malik Kafur है, जो कि एक स्लेव अलाउद्दीन का आगे चल के बनता है, और, और देखते हैं धीरे धीरे वो एक मिलिट्री जनरल बन जाता है, है ना। तो वो यहीं पे पकड़ा गया था, गुजरात में ही पकड़ा गया था Malik Kafur को, और सुल्तान को एज ए गिफ्ट दिया गया था। <clears throat> तो ऐसा नहीं है जो मूवी में दिखाया गया कि उसके चाचा ने उसको गिफ्ट दिया, बल्कि गुजरात में उसकी आर्मी आई और जो जनरल्स थे उन्होंने कैप्चर किया इसको, और स्लेव, क्योंकि स्लेव्स जितने भी होते थे वो सुल्तान को दे दिए जाते थे, उनमें से जितने स्लेव्स को डोमेस्टिक यूज़ करवाना है, साफ़ सफाई घर का काम करवाना है उसके लिए, और कुछ जो हट्टे कट्टे होते थे उनको फ़ौज में भर्ती किया जाता था ट्रेनिंग दे करके। तो Malik Kafur यहीं भी पकड़ा गया था और Malik Kafur बहुत ही चालाक था, इस वजह से अलाउद्दीन को गिफ्ट किया गया और अलाउद्दीन ने उसे है ना मिलिट्री टेक्निक सिखाया, ताकि वो आगे चल के हम लोग देखेंगे कि जो डेक जो डेक्कन का और साउथ इंडिया का जो इन्वेजन है उसको Malik Kafur ही लीड करता है, ठीक। तो अभी जो हम लोग देखें कि गुजरात को कितना इजीली और कितना तेज़ी से कैप्चर कर लिया गया, ये दिखाता है कि गुजरात का जो रूलर था वो अपने सब्जेक्ट्स, अपने प्रजा के बीच में बहुत फेमस नहीं था, प्रजा की तरफ से किसी तरह का रिबेलियन देखने को नहीं मिला। कहने का मतलब बहुत ही अच्छा रूलर नहीं रहा होगा, इसलिए उसके बाद किसी भी तरह का रिबेलियन देखने को नहीं मिला गुजरात में, ठीक। ऐसा भी कहा जाता है गुजरात का जो रूलर था उसी का कोई एक मिनिस्टर जो है, मंत्री जो है, उसने अलाउद्दीन को अप्रोच किया था कि यही सही, यही सही टाइम है, इन्वेड कर दीजिए, है ना, ऐसा कहा जाता है। सोर्सेज बहुत सारे कहते हैं, लेकिन ऐसा कोई तथ्य तो मिला नहीं है कि इस बात को कोई तुष्टि हो सके, तो हम लोग इसको एज ए कहानी ही देखेंगे, ठीक। चलिए ये तो बात हो गई कि चलिए वो राजा फेमस नहीं था, वो उतना बढ़िया राजा नहीं था, लेकिन उसकी आर्मी भी बढ़िया नहीं थी, क्योंकि इतना आसानी से हार गया, है ना। तो आर्मी जो थी वो बहुत वेल ट्रेन नहीं रही होगी, है ना, और जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो भी बहुत बढ़िया नहीं रहा होगा, चरमराता हुआ एडमिनिस्ट्रेशन रहा होगा, इसलिए बहुत ईजीली, इतना ईजीली समझ लीजिए गया और जीत गया। थोड़ा बहुत मार्केट हुआ, वो मार्केट जो लूट के चक्कर में हुआ, ठीक।
तो जब वो वहाँ से भागा रायकरण तो देवगीर गया। देवगीर के रीजन में जो रामचंद्र रूल कर रहे थे उसके हेल्प से, है ना, गुजरात का जो साउथ रीजन है उसमें अपना पकड़ बनाया और वहाँ वो रूल करने लग गया। अब देखेंगे धीरे धीरे ये जो रामचंद्र ने हेल्प किया है गुजरात के रूलर का, ये एक बहाना बन जाता है और अलाउद्दीन जो है देवगीर को ना हम लोग देखेंगे फ्यूचर में इन्वेड कर लेता है। ठीक, अब हम लोग पढ़ेंगे राजस्थान का कॉन्क्वेस्ट बाय दिल्ली कॉन Delhi Sultanate. तो रणथंबोर जो था ना, उसके राजा थे हमीर देवा। हमीर देवा कौन थे? हमीर देवा पृथ्वीराज चौहान के सक्सेसर थे। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान के लाइनेज में से एक राजा थे जो कि रणथंबोर पे रूल कर रहे थे। ठीक, उन्होंने अपने पड़ोसियों के साथ लड़ाई किया था, जैसे कि राजा भोज, है ना, धार के राजा भोज, उनको हराया था, साथ में मेवाड़ के राणा उनको हराया था और अपना जो रूल था उसको स्ट्रेंथन किया था, मजबूत किया था। अब देखिए ये उनके लिए ठीक था, लेकिन फ्यूचर में जब उन पे हमला होगा तो ये लोग मदद नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इसने पहले हमला करके उनको हराया। तो एक्चुअली में ये जो विक्ट्रीज थे यही उनकी अनडूइंग थी, मतलब यही उनका पाप भी समझ लीजिए वो था, क्योंकि बाद में हमला होता है फिर अकेले मारे जाते हैं बेचारे। तो गुजरात कैंपेन जब चल रहा था अलाउद्दीन का, तो उस टाइम पे गुजरात कैंपेन के बाद जब अलाउद्दीन वापस आया अपने आर्मी को लेकर, मतलब अलाउद्दीन की आर्मी जब वापस आ रही थी, तो जो मंगोल सोल्जर्स थे, अब आप सोचिएगा मंगोल सोल्जर्स अचानक से कहाँ से आ गए। तो आपको याद होगा कि जब मंगोल का इन्वेजन हुआ तो बहुत सारे मंगोल्स को कैप्चर कर लिया गया, बहुत सारे मंगोल्स है ना यहीं रहे और वो कन्वर्ट हो गए और फिर धीरे धीरे दिल्ली में इस्टेब्लिश हो गए थे। तो मंगोल के भी बहुत सारे जो सोल्जर्स थे उनको अपॉइंट किया गया था। बलबन ने भी ये किया था मंगोल्स के साथ, है ना, बहुत सारे मंगोल्स के साथ मंगोल की टेक्निक सीखी और उनके ही कुछ सोल्जर्स को लेकर के और अपने सोल्जर्स को मिला करके हरा दिया था मंगोल्स को, क्योंकि मंगोल्स का टेक्निक उनको आ चुका था। तो वहाँ से लेकर के अभी यहाँ पे डायरेक्ट आते हैं। तो मंगोल सोल्जर्स Alauddin Khalji के आर्मी में थे, कुछ हज़ार होंगे, ठीक। तो जब वो गुजरात से लूट करके आ, उसकी आर्मी आ रही थी तो जो मंगोल सोल्जर्स थे उन्होंने रिबेल कर दिया, क्योंकि उन्हें ज़्यादा लूट चाहिए होगा, यानी तो उनको बराबर लूट किसी वजह से, है ना, ये रिबेलियन स्टार्ट हो गया, है ना। हाँ, क्योंकि जो लूट का शेयर था वो सही से नहीं हो पाया, तो मंगोल सोल्जर्स ने सोल्जर्स ने रिबेल कर दिया। अब ये जो रिबेलियन था इसको बहुत ही क्रूरता के साथ क्रश किया गया, दबाया गया, मैसेकर कर दिया गया, मतलब चुन चुन कर मंगोल सोल्जर्स को मार मारना स्टार्ट कर दिया, है ना। अलाउद्दीन की तरफ से ये ऑर्डर हुआ, फरमान जारी हुआ कि सबको साफ़ कर दिया जाए, और फिर मारकाट स्टार्ट हो गया मंगोल सोल्जर्स का। तो जो दो, है ना, इसी में से बच के निकले दो मंगोल नोबल्स जो थे, जो कंट्रोल कर रहे थे मंगोल सोल्जर्स को, वो बच गए और बच के भाग गए, भाग के जाके रणथंबोर में रेफ्यूजी ले लिया, ठीक।
अब अलाउद्दीन ने मैसेज भेजा रणथंबोर को कि ये जो मंगोल नोबल्स भागे हैं उनको या तो आप मारिए या तो वहाँ से हटा दीजिए, हम बाकी देख लेंगे। लेकिन हमीर देवा क्योंकि राजपूत था ना, ऊपर से बहुत ही प्राइड वाला आदमी, राजपूत होते हैं अपने प्राइड है ना, प्राइड के लिए जान दे देते हैं, तो बहुत ही प्राइड प्राइड आदमी था। उसने कहा कि जो मेरे शरण में आया उसको तो हम नहीं मारेंगे। अब वो मेरे शरण में आया, किस टाइप का आदमी सब बाहर में गया, मेरे शरण में आ गया और मेरा ये धर्म है कि हम उसकी रक्षा करेंगे, ठीक है। इसके अलावा हमीर देवा बहुत मतलब क्योंकि कुछ वॉर जीत चुका था, तो अब इसके अलावा बहुत सारे लड़ाई जो उस पर हमले हुए थे उसको झेला था, जैसे Jalaluddin Khalji के हमले को झेला हुआ था, ठीक है। तो उसको भरोसा था अपने फोर्ट पे, किले पे और अपने आर्मी पे। तो उसने क्या किया, हॉटी रिप्लाइज, हॉटी मतलब भड़कीला रिप्लाइज जो है वो अलाउद्दीन को भेज दिया, ठीक है। अब क्या हुआ देखेंगे हम लोग कि जो रणथंबोर था, क्योंकि उसको फ़ख्र था, रणथंबोर स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्ट था और Jalaluddin Khalji तक के अटैक को झेल गया था, तो इतने भरोसे में तो वो इतना फ़ख्र मतलब जो भड़कीला है रिप्लाई वो तो देगा ही, ठीक। लेकिन अब देखिए कई लोग प्राइड को बेवकूफ़ी भी समझते हैं और कई जगह पे जो प्राइड होता है है ना, ये वो बेवकूफ़ी, बेवकूफ़ मतलब उसको देख सकते हैं। अगर एक प्राइड मैन है वो सही टाइम पे अपना थोड़ा सा जो अकड़ है उसको कम कर ले, है ना, तो वो अक्लमंदी कहलाता है, बेवकूफ़ी नहीं। लेकिन राजपूत जो हैं वो प्राइड के ही, उनका ऑक्सीजन पे वो नहीं जीते, वो प्राइड पे ही जीते हैं एक तरह से देखिए तो। और उस टाइम के राजपूत जो थे वो और ज़्यादा प्राइड वाले थे, ठीक। ये कमी भी थी उनकी। आपको याद होगा जब जब <clears throat> चंगे जो चंगेज़ खां था, है ना, गेंगिस खां मंगोल एम्पेरर, जब वो आया था खदेड़ते हुए ख्वारिज्म को, मतलब जो ख्वारिज्म एम्पायर का जो प्रिंस था उसको खदेड़ते हुए आया था इंडिया में, जब वो जो प्रिंस था, है ना, ख्वारिज्म ख्वारिज्मी का जो प्रिंस था वो जब इंडिया में एंट्री ले लिया था तो चंगेज़ खां उसको खदेड़ते हुए इंदस पे आ गया था, इंदस को पार भी कर जाता। लेकिन इल्तुतमिश ने क्या किया, इल्तुतमिश ने मैसेज भेज दिया कि हम इसको नहीं रखेंगे, हम इसको भगा देंगे, यहाँ पे किसी भी तरह का उसको शरण नहीं मिलेगा। तो चंगेज़ खां इससे खुश हुआ था। साथ में दोनों के बीच एक्सचेंज हुआ इनवॉइस का, और उसे पता चला कि Delhi Sultanate का इसमें कोई रोल नहीं है, कोई उसमें इंटरेस्ट नहीं है ख्वारिज्म के प्रिंस को रखने में, आप इसको मारिए। तो इससे क्या हुआ कि मंगोल इन्वेजन टल गया। और अगर मंगोल इन्वेजन होता उस टाइम में Delhi Sultanate इतना स्ट्रांग नहीं था कि झेल पाता। Delhi Sultanate से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग था ख्वारिज्म एम्पायर, वो तो झेल ही नहीं पाया, उसमें मैसेकर हो गया, उसका तबाही हो गया, तो Delhi Sultanate नहीं झेल पाता। तो ये अक्लमंदी था। यहाँ पे प्राइड अगर ले लेता कि हाँ भाई हमारे शरण में हम तो देंगे, तो भाई साफ हो चुका होता Delhi Sultanate. तो यहाँ पे अक्लमंदी थी। तो ठीक वैसे ही जो है जो आ, ये रणथंबोर के राजा हैं हमीर देवा, वो यहाँ पे अक्लमंदी करेंगे कि बेवकूफ़, हम लोग आगे देखते हैं।
तो अलाउद्दीन ने एक आर्मी अपने जनरल के अंदर भेजा, लेकिन वो आर्मी हार गई, काफ़ी ज़्यादा मौत हुआ, कई सारे सोल्जर्स का डेथ हो गया। तो यहाँ पे तो अब हमीर देवा का ये बेवकूफ़ी तो नहीं लग रहा, ये तो चलो अच्छा ही लग रहा है, ठीक है, कि हाँ भाई हमने अपने प्राइड को बचाए रखा। लेकिन उसके बाद देखिए क्या हुआ कि उसके बाद अलाउद्दीन किसी जनरल को नहीं भेज के अलाउद्दीन खुद एक आर्मी लेकर के है ना पहुंचा, और साथ में कौन था, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो जो है वो आपको पता ही होगा, अलाउद्दीन के कोर्ट का फेमस पोएट था, पर्शियन पोएट था। तो तीन मंथ तक अलाउद्दीन की आर्मी ने सीज को कंटिन्यू रखा ना, और लास्ट में किला को ढा दिया, ठीक है, जो रणथंबोर का इस किला था उस पूरे रीजन में स्ट्रॉन्गेस्ट किला था, उसको ढा दिया और जो हमीर देवा की सेना थी उसकी हार हुई। तो सारे के सारे मर्द जो हैं वो लड़ाई में आ गए, बूढ़े बच्चे ये सब, और जो औरतें थीं उन्होंने जौहर किया। ये पहला जौहर है जो कि पर्शियन में मेंशन है। जौहर आपको पता ही होगा, ज़िंदा जला लेना खुद को, ताकि एनिमीज़ के द्वारा हम है ना, ये मतलब एनिमीज़ हमें इस्तेमाल ना कर सके, ठीक है, बच्चे बूढ़े किसी को भी इस्तेमाल ना कर सके, औरतों को भी इस्तेमाल ना कर सके, इसके लिए उन लोगों ने अपने आप को मतलब ज़िंदा जला लिया। तो पहला जौहर जो है पर्शियन में यही मेंशन किया गया, वो भी अमीर खुसरो के द्वारा, क्योंकि अमीर खुसरो साथ गए थे तो उन्होंने पूरा पूरा का पूरा बैटल फील्ड पे क्या क्या हुआ उसको लिखा है। और ये जो इवेंट हुआ है ये हुआ थर्टीन ज़ीरो वन में, ठीक। जीत के बाद पूरा फोर्ट का डिटेल कि कितना खूबसूरत था ये किला, किस तरीके से है ना इसका डिज़ाइनिंग था, ये सब का जो ग्राफिक डिस्क्रिप्शन है अमीर खुसरो ने दिया है, ठीक है, जो हम लोग आगे चल के देखते हैं और वहीं से हम लोगों को पता चलता है रणथंबोर कैसा किला था, ठीक। इसके बाद रणथंबोर को हराने के बाद अलाउद्दीन का नज़र जाता है चित्तौड़ पे, ठीक है। चित्तौड़ जो था वो रणथंबोर के बाद सेकेंड मोस्ट पावरफुल फोर्ट था राजस्थान में, और इसका जो रूलर था रतन सिंह, उसने है ना शुरू में जब गुजरात का पे अटैक जा रहा था, अलाउद्दीन का गुजरात पे इन्वेजन जा रहा था, तो ये जो रीजन था अजमेर से लेकर के मालवा का जो रूट था है ना, मालवा और गुजरात जाता, उस रीजन पे चित्तौड़ का रूल था, चित्तौड़ का डोमिनेशन था। तो रतन सिंह ने पहले ही इसी इन्वेजन, गुजरात के इन्वेजन के टाइम पे अलाउद्दीन की आर्मी को रिफ्यूज़ कर दिया था, परमिशन नहीं दिया था कि आप इधर से गुजरें। तो अलाउद्दीन के दिमाग में पहले से था कि इस पे हमला करेंगे, ठीक है, लेकिन सेपरेट तरीके से। तो जब गुजरात जीत लिया और फिर रणथंबोर हरा दिया, अब अलाउद्दीन का नज़र गया चित्तौड़ पे और चित्तौड़ पे उसने हमला किया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो एक मूवी भी आई जिसमें लीजेंड ये है कि अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पे से हमला किया क्योंकि जो रतन सिंह की बीवी थी क्वीन है ना पद्मिनी, वो बहुत खूबसूरत थी, उसके लालच में अलाउद्दीन ने हमला किया। अलाउद्दीन ठीक था, बहुत कह सकते हैं कि फियरसम रूलर था, बहुत खतरनाक रूलर था, मिलिट्री समझ लीजिए एक्सपर्ट था। लेकिन है ना, हुआ क्या कि ये जो डिस्क्रिप्शन है कि हाँ भाई पद्मिनी के लिए लड़ाई किया था, ये बहुत है ना समझ लीजिए कि आ, मतलब डेढ़ सौ दो सौ साल बाद ये डिस्क्रिप्शन आया, इस लड़ाई के डेढ़ सौ दो सौ साल बाद ये कहानी आई है। और इस, इस कहानी को काफ़ी साल बाद, कहने का मतलब पाँच सौ छः सौ साल बाद एक हिंदू पोएट मलिक मोहम्मद जैसी जो हैं वो लिखते हैं, है ना, पोइम के द्वारा लिखते हैं कि पद्मिनी के लिए लड़ाई हुई थी। तो जो मॉडर्न <coughs> माफ़ कीजिएगा, तो जो मॉडर्न हिस्टोरियंस हैं वो इस थ्योरी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो मूवी में जो दिखाया गया वो एक्चुअली में हिस्ट्री नहीं है, वो एक रोमांटिसाइज्ड फिक्शन है कि इस वजह से हुआ था, ठीक है। तो हम लोगों ने देखा था कि जो रानी पद्मिनी है वो सिंगल द्वीप की राजकुमारी हैं और जो रतन सिंह हैं वो सातों समुंदर पार करके जा रहे हैं, कई सारा एडवेंचर हो रहा है। हम लोगों ने मूवी में भी देखा है, गाना बजाना सब चला। उसके बाद वो हीरोइन को है ना लेकर के, हीरोइन बोलते हैं जो पद्मिनी है क्वीन, उनको लेकर के चित्तौड़ वापस आ जाते हैं। तो ये सारा जितना इवेंट हुआ है ये रोमांटिसाइज्ड फिक्शन टाइप से है और जितने भी वहाँ पे इवेंट्स दिखाए गए हैं वो सारे इवेंट्स जो हैं एक्चुअल में हुए नहीं हैं। तो जो भी चीज़ दिखाया गया है वहाँ पे वो वैसा कुछ है नहीं, तो इसको आप एक फिक्शनल वर्क की तरह देख सकते हैं कि ऐसा हुआ होगा। लेकिन हिस्टोरियंस ऐसा नहीं मानते क्योंकि अलाउद्दीन का जो अटैक करने का रीज़न था वो अलग ही था, ठीक है। खैर जो भी हुआ, चित्तौड़ है ना 1303 में चित्तौड़ का जो फोर्ट था उसको अलाउद्दीन ने ढा दिया और 1303 में ढाने के बाद कई मंथ्स तक का ये सीज चला, <clears throat> लड़ाई चली, लेकिन किला ढह गया। किला ढहने के बाद जितने भी मेन थे चित्तौड़ के, जितने भी मर्द थे वो लड़ाई करने आ गए और जितने भी छोटे और औरत लोग थे, छोटे बच्चे थे, औरत सब थे, ये सारे के सारे जो है जौहर परफॉर्म करते हैं, ठीक है। ये सेकेंड जौहर है, आपको पता होगा, पहला जौहर रणथंबोर वाला, दूसरा जौहर चित्तौड़ वाला। जौहर परफॉर्म करते हैं और अपने आप को मार लेते हैं और ज़्यादातर वॉरियर्स मर जाते हैं लड़ाई के बीच ही, ठीक। रतन सिंह को कैप्चर किया जाता है और प्रिजनर की तरह से रखा जाता है कुछ टाइम, टाइम तक। तो मूवी में आपने देखा होगा खलजी को है ना, आ, क्या कहते हैं कि खलजी हार रहा था वन टू वन कॉम्बैट में, फिर यहाँ से Malik Kafur तीर मारा और फिर आर्मी, आर्मी जो है धोखा हुआ, हार गया। तो ये जनरली एक इंडियन पर्सपेक्टिव है, सिर्फ और सिर्फ राजपूत को अपीज़ करने के लिए। एक्चुअली में ऐसा कुछ हुआ नहीं था, दोनों के बीच लड़ाई हुई थी, दोनों की आर्मीज़ लड़ी थी और फिर वहाँ पे जो चित्तौड़ के राजा थे रतन सिंह, उनको ज़िंदा कैप्चर कर लिया गया था, ठीक है। और कहा जाता है कुछ समय तक प्रिजनर रखा गया और फिर लास्ट में उनको मार दिया गया। चित्तौड़ को अलाउद्दीन के छोटे बेटे खिज्र खां के अंदर रखा गया। खिज्र खां समझ लीजिए एक तरह का वहाँ चित्तौड़ का कह सकते हैं कि गवर्नर अपॉइंट कर दिए गए। गवर्नर तो नहीं कहेंगे, बस उनको उस फोर्ट का कमान दे दिया गया और वहाँ पे एक मुस्लिम गैरिसन लगा दिया गया, ठीक। कुछ टाइम बाद खिज्र खां को वापस बुला लिया गया और रतन सिंह के जो कज़िन थे उनको चित्तौड़ का चार्ज दे दिया गया। इसी बीच अलाउद्दीन जो है वो जलोर को भी जीत लेते हैं। ऑलमोस्ट जितने भी राजस्थान के मेजर मेजर स्टेट्स थे, मेजर फोर्ट्स थे, किला थे, उन सबको सबमिट कर दिया जाता है लड़ाई करके, कुछ को डरा धमका के, कुछ ऐसे ही सबमिट कर देते हैं, ठीक है। तो सारा का सारा सबमिशन राजस्थान के रीजन, तो राजस्थान का कॉन्क्वेस्ट हो जाता है कंप्लीट। लेकिन आप देख रहे होंगे कि कहीं भी, माफ़ कीजिएगा, जो अलाउद्दीन है उसने डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं इस्टेब्लिश किया, बल्कि उसने क्या किया, जीता और राजपूत रूलर्स को अपने अधीन किया और उनको अलाउ कर दिया कि आप रूल कर सकते हैं, लेकिन एक रेगुलर ट्रिब्यूट देना होगा आपको और सुल्तान का जितना भी ऑर्डर्स आएगा, फरमान आएगा, उसको मानना पड़ेगा। तो इस तरीके से क्या हुआ, राजपूत को उनको प्राइड भी दिया गया कि आप रूल कीजिए, आप राजा हैं, लेकिन जब जब ज़रूरत पड़ेगी हमारी बात आपको माननी पड़ेगी और एक रेगुलर ट्रिब्यूट आप हमको दीजिएगा, क्योंकि हम पावरफुल हैं, सीधी बात, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं Delhi Sultanate का एक्सपेंशन इन डेक्कन और साउथ इंडिया, that means कि डेक्कन और साउथ इंडिया का कॉन्क्वेस्ट देखेंगे, ठीक है। 1306 से 1307 के बीच अलाउद्दीन ने ना दो मिलिट्री एक्सपीडिशंस किए। पहला जो था वो था रायकरण, जो कि साउथ गुजरात के रीजन में रूल कर रहा था, है ना, बगलाना में, इसके खिलाफ, है ना, जो कि मालवा के बॉर्डर पे था, और उसको हरा दिया गया लड़ाई में। और दूसरा जो एक्सपीडिशन था वो रायचंद्र के, जो राय रामचंद्र थे उसके खिलाफ, क्योंकि वो रायकरण को हेल्प कर रहे थे, है ना, क्योंकि रायकरण को हराया जा चुका था, तो अब रामचंद्र को भी अटैक किया गया और रामचंद्र ने Malik Kafur को सरेंडर कर दिया, ठीक है। <clears throat> ये जो डेक्कन और साउथ इंडिया कॉन्क्वेस्ट है, इसमें Malik Kafur का बहुत बड़ा रोल है, इसको याद रखिएगा। तो Malik Kafur को राय रामचंद्र ने सरेंडर कर दिया। बाद में रामचंद्र को उनके डोमिनेंस को वापस कर दिया गया कि आप वापस यहाँ रूल कीजिए। उनको टाइटल दिया गया राय रयान का, ठीक है, और एक लाख टाका का उनको गिफ्ट दिया गया, साथ में गोल्डन कलर्ड कैनोपी। देखिए गोल्डन कलर्ड कैनोपी, कैनोपी जो होता है वो एक्चुअली समझ लीजिए एक चादर टाइप से जो बिछाया जाता है, शाही है ऑब्वियसली, गोल्डन कलर्ड है तो एक सिंबल है कि आप राजा हैं, ठीक, समझ लीजिए कि रॉयल प्रेजेंस को दिखाने के लिए, रॉयल कैरेक्टर को दिखाने का एक तरीका है समझ लीजिए, है ना। तो वो उसको दिया गया और गुजरात में एक डिस्ट्रिक्ट भी दिया गया।
तो राय रा, जो राय रामचंद्र थे उनको वापस से इस्टेब्लिश कर दिया गया। उनकी एक बेटी से अलाउद्दीन की शादी भी हुई हुई, ठीक है। History में कहा जाता है अलाउद्दीन की दो बीवियां थी और दोनों बीवियां जो थी आपस में इतना लड़ती थीं कि अलाउद्दीन की ज़िंदगी हराम हो चुकी थी इस चक्कर में। इस वजह से अलाउद्दीन को गृहस्थ लाइफ में भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए <clears throat> वो अपना लड़ाई में ही दिमाग लगाता रहा। और History में उसको एक अय्याश की तरह से दिखाया गया है। राजा जनरली सारे अय्याश होते हैं, अलाउद्दीन उतना बड़ा अय्याश नहीं था जितना मूवी में दिखाया गया। उसको गृहस्थ लाइफ और औरतों में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट ही नहीं था, वो लड़ाई, वो वॉर का भूखा था एक तरह से समझ लीजिए। उसको पावर में ज़्यादा इंटरेस्ट था, पावर का भूख था, ठीक। तो 1309 से लेकर के 1311 तक Malik Kafur जो है साउथ में, इन दोनों को जीतने के बाद, डेक्कन के रीजन को जीतने के बाद साउथ में दो मिलिट्री एक्सपीडिशन किया, ठीक है। पहला जो था वरंगल के खिलाफ था और दूसरा जो था द्वार समुद्र के खिलाफ था, माबर और मदुराई, ये तीनों रीजन के खिलाफ था। तो पहला वरंगल के खिलाफ, दूसरा कर्नाटका तमिलनाडु के रीजन्स में था, ठीक है, इधर के स्टेट्स पे था। ये दोनों जो एक्सपीडिशंस थे कफूर के, वो बहुत ही सक्सेसफुल गए और इस वजह से अलाउद्दीन ने Malik Kafur को मलिक नायब है ना अपॉइंट कर दिया। That means कि एम्पायर का वाइस रीजेंट है ना घोषित कर दिया, ठीक है। Malik Kafur जो है वो उस, इस रीजन में बहुत स्ट्रॉन्ग रूल तो नहीं इस्टेब्लिश कर सका, लेकिन क्योंकि आपको पता है साउथ के रीजन में दिल्ली से रूल कर रहे हैं, तो साउथ के रीजन में अगर आपको कंट्रोल रखना है तो वहाँ पे आपको समझ लीजिए कि एनुअल रेड करना पड़ेगा, आपको साल में एक दो बार जाना पड़ेगा, क्योंकि वरना रिबेलियन होगा, रिबेलियन होगा और आप कांटेक्ट नहीं रखिएगा तो क्या होगा, रिबेलियन फिर वो बड़ा हो जाएगा और वो स्टेट इंडिपेंडेंट हो जाएगा। तो <clears throat> हर साल जा कर के वहाँ पे इस बात को देखना रहना, देखते रहना पड़ेगा। तो इस चक्कर में क्या होगा कि साउथ <clears throat> की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान चला जाएगा, तो जो एक्सपेंशन स्ट्रेटजी है वो रुक जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो आर्मी है उसका ध्यान उसको कंट्रोल करने में रह जाएगा। तो Malik Kafur ने क्या किया, उन सबको सबमिट करवाया। सबमिट करवाने के बाद ये जानते हुए भी कि भाई ये ट्रिब्यूट नहीं देंगे क्योंकि सालाना हमको रेड करना पड़ेगा, तो ये जानते हुए भी उसने क्या किया, जितना रास्ते में लूट हो सकता था उतना उसने प्लंडर किया, है ना। एक से एक अमीर शहर, है ना, मंदिर, जितने भी वेल्दी टेम्पल्स थे उन सबको लूटा, ठीक है। जैसे कि चिदम्बरम में जो मद्रास के पास का रीजन है, वहाँ पे जितने भी फेमस मंदिर था, है ना, शहर था, उन सबको लूट लिया।
और वरंगल में ही कहा जाता है Malik Kafur को कोहिनूर हाथ लगा था, जो कि अलाउद्दीन को लाकर दिया था। तो जितना लूट हो सकता था इन सारे रीजन से Malik Kafur ने लूटा और वापस ला करके रॉयल ट्रेजरी में दे दिया, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ कि ऑब्वियसली वो बाद में फिर रिबेल करके अलग होने की कोशिश किए होंगे, लेकिन बाद में धीरे धीरे अलाउद्दीन के डेथ के बाद, है ना, एक डेकेड के अंदर अंदर, ठीक है, अलाउद्दीन का डेथ हुआ, उसका समझ लीजिए कि पंद्रह साल के अंदर अंदर सारे के सारे साउदर्न स्टेट्स को वाइप आउट कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। और डायरेक्ट अब यहाँ पे क्या हुआ कि दिल्ली का एडमिनिस्ट्रेशन इस्टेब्लिश कर दिया गया डायरेक्ट, ठीक है। थर्टीन फिफ्टीन में क्या होता है कि रामचंद्र की डेथ हो जाती है। रामचंद्र जब तक ज़िंदा रहे वो Delhi Sultanate के लिए लॉयल रहे, लेकिन उनके बेटे जो है वो बाद में रिबेल कर जाते हैं। Malik Kafur उड़ते उड़ते पहुंचता है वहाँ पे और इस रिबेलियन को तबाही बर्बादी के साथ मार काट करके है ना क्रश कर देता है और फिर ये इस रीजन का भी डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हो जाता है। फिर मलक Malik Kafur को मार दिया जाता है। Malik Kafur के बाद मुबारक शाह है ना <clears throat> ruler बनते हैं। मुबारक शाह जो है वो दोबारा देवगिर पे हमला करते हैं और देवगिर को वापस से है ना अपने अंदर ले आते हैं, Delhi Sultanate के रूल के अंदर ले आते हैं और वहाँ पे एक मुस्लिम गवर्नर को इंस्टॉल कर देते हैं। <clears throat> आपको पता होगा जब तक राय रामचंद्र थे तो देवगिर को डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं लिया गया था, ठीक है। मुबारक शाह जो है वो वरंगल को भी रेड करता है, ठीक है, और जो वरंगल का रूलर था ना उसको अपने डिस्ट्रिक्ट्स देने पड़ते हैं और एनुअल ट्रिब्यूट चालीस गोल्ड ब्रिक्स का है ना, चालीस सोने की ईंट का एनुअल ट्रिब्यूट देना पड़ता है। मुबारक शाह के बाद Khusrau Khan जो कि सुल्तान अलाउद्दीन का एक स्लेव था ना और कन्वर्टेड हिंदू था ना, उसने जब वो फिर रूलर बना तो उसने क्या किया कि माबर के रीजन और पतन के रीजन में जो सिटीज़ थे है ना उनको कंप्लीट कह सकते हैं कि एक है ना लूटा, सिर्फ प्लंडर किया, उसको एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर नहीं लाया, उसको कॉन्क्वेस्ट नहीं कहेंगे, रेड कहेंगे, ठीक है। इसके बाद Khusrau Khan के बाद Ghiyasuddin Tughlaq थ्रोन पे बैठा। उसने अपने बेटा Muhammad bin Tughlaq को देवगीर का गवर्नर है ना अपॉइंट कर दिया और Muhammad bin Tughlaq ने ये बहाना देते हुए कि वरंगल ने अपना जो एनुअल ट्रिब्यूट है वो नहीं दिया है, ये बहाना करते हुए वरंगल को है ना ढा दिया, मतलब वरंगल पे अटैक किया और पूरा तबाही मचा दिया, ठीक है। इसके बाद शुरू शुरू में तो क्या हुआ कि जो आर्मी थी Muhammad bin Tughlaq की वो हार रही थी, क्योंकि किसी ने अफवाह फैला दिया कि दिल्ली में सुल्तान जो Ghiyasuddin Tughlaq है उनका डेथ हो गया, तो आर्मी हारने लगी। तो फिर क्या हुआ कि तुगलक को, Muhammad bin Tughlaq को वापस अपनी आर्मी को लेकर आना पड़ा। वापस आया है ना, आर्मी को रीऑर्गेनाइज किया और फिर दोबारा हमला किया और फिर पूरा का पूरा तबाही मचा दिया, ठीक है। इसके बाद <clears throat> उसने माबर पे भी अटैक किया, माबर को अपने अंदर एनेक्स किया और फिर जो पूरा का पूरा रीजन है उसको डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में ले लिया। ठीक, फिर वहाँ से उसने उड़ीसा को भी रेड किया, उड़ीसा को भी लूटा और अगले ही साल बंगाल को अपने अंदर, है ना, जो Delhi Sultanate है उसके अंदर मिला लिया। बंगाल आपको पता होगा बलबन के बाद, जो बलबन था उसने ही बंगाल को जीता था। उसके बाद बंगाल इंडिपेंडेंट था तब से लेकर के, जो बलबन का डेथ था तब से लेकर के इंडिपेंडेंट था। मोहम्मद <clears throat> Muhammad bin Tughlaq ने बंगाल को अपने अंदर मिला लिया। ठीक, साउथ में 1324 तक आते आते समझ लीजिए Delhi Sultanate का जो आ, समझ लीजिए कि एंड है, बॉर्डर है, वो मदुराई तक पहुंच गया था। ठीक, टेरिटरीज इतना लंबा हो गया था Delhi Sultanate का। और 1328 में हम लोग देखते हैं कि जो सबसे आखिरी हिंदू प्रिंसिपैलिटी है, ठीक है, कंपिली, जो कि साउथ कर्नाटक में है, मतलब था, उसको भी जीत करके वापस Delhi Sultanate में एनेक्स कर लिया जाता है। <clears throat> बहाना क्या दिया जाता है कि Muhammad bin Tughlaq का एक कज़न था, है ना, जो रिबेल कर गया था, तो वो इसी रीजन में रिफ्यूजी लिया हुआ था, तो उसके बहाना पे अटैक किया और फिर इस पूरे प्रिंसिपैलिटी को Delhi Sultanate में एनेक्स कर लिया गया। अब जो ये जो <clears throat> अचानक से इतना ना बड़ा सा एम्पायर डेवलप हो गया, मतलब इतना बड़ा एम्पायर को ले लिया गया है, तो ऑब्वियसली एडमिनिस्ट्रेशन में भी दिक्कत हुआ है। तो ये जो अचानक से एक्सपेंशन हुआ है, ये जो सडन एक्सपेंशन हुआ है, इसकी वजह से काफ़ी बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल, है ना, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करने को देखने को मिलेगा आगे Muhammad bin Tughlaq को। और हम लोग पढ़ेंगे कि आखिर मोहम्मद तुगलक ने इससे कह सकते हैं कि पार पाने के लिए, इन सारे प्रॉब्लम्स को साफ़ करने के लिए क्या क्या। अब हम लोग देखेंगे जितने भी रिफॉर्म्स और जो एक्सपेरिमेंट्स किए गए Delhi Sultanate के रूल के द्वारा दोनों डायनेस्टीज़ के अंदर, वो देखेंगे। मोस्टली हमारा फोकस रहेगा Alauddin Khalji के जो पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर और जो मोहम्मद तुगलक ने एक्सपेरिमेंट्स किया उसको लेकर के। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग देखेंगे अभी कि जो मार्केट कंट्रोल का पॉलिसी था और जो एग्रेरियन पॉलिसी था एग्रीकल्चर को लेकर के अलाउद्दीन का, वो पढ़ेंगे। तो चित्तौड़ के कैंपेन के बाद अलाउद्दीन ने क्या किया, अलाउद्दीन ने जितने भी कमोडिटीज़ हैं, चाहे वो फूड ग्रेन हो, चीनी हो, यहाँ है ना, खाने का खाना पकाने का तेल हो, यहाँ समझ लीजिए कि एक सुई तक के दाम को फिक्स किया। ठीक है, सभी के दाम को फिक्स कर दिया, चाहे वो छोटी चीज़ हो या महंगी चीज़ हो। जितने इम्पोर्टेड क्लोथ थे, हॉर्स था, है ना, घोड़ा था, बकरी था, गाय था, यहाँ तक कि जो स्लेव बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं उसके भी दामों को फिक्स कर दिया। <clears throat> अब इसके लिए उसने दिल्ली में तीन मार्केट बनाए।
पहला मार्केट था फूड ग्रेन मार्केट, जहाँ पे खाने पीने का सामान रहेगा। दूसरा मार्केट था कॉस्टली क्लोथ का, जो इम्पोर्टेड क्लोथ सब बन के आ रहे हैं, ये सॉरी बाहर से बन के आ रहे हैं या जो इंडिया में बन रहे हैं, महंगे महंगे, समझ लीजिए जो अपर क्लासेस, जो नोबल फैमिलीज़ के वगैरह जो अफोर्ड कर सकती है, उसका मार्केट। और तीसरा था घोड़ा, गधा, गाय, भैंस, है ना, नौकर, इन सब का, इन सब के बिक्री का मार्केट। ठीक, हर मार्केट को एक ऑफिसर के अंदर, एक ऑफिसर के अंदर जिसको शाहना कहा जाता था, उसके अंदर रखा गया, जिसका काम ये था कि वो एक रजिस्टर मेंटेन करेगा जिसमें मर्चेंट्स जो सौदागर आए हैं वहाँ पे, है ना, बेचने के लिए सामान, और जितने भी शॉपकीपर्स हैं वो और किस दाम पे बेच रहे हैं इनका लिस्ट फिक्स मतलब रखे। और उन सबको ये ये चीज़ मतलब ये कहा गया था कि आप इस बात का ध्यान रखें कि प्राइसेस फिक्स्ड होना चाहिए, अपने हिसाब से प्राइसेस नहीं भगाएगा, क्योंकि ये फरमान है कि आप इतना पे ही इसको लेंगे या बेचेंगे, ये प्राइसेस फिक्स हो गया। अब ये प्राइसेस फिक्स होने की वजह से क्या हुआ कि सिटीजन्स का सपोर्ट और जो आर्मी टाउन में है, है ना, उसके सपोर्ट के लिए इन सबको अच्छे तरीके से खाना पीना और सही सही रिसोर्सेज मिल सके, इसके लिए ये प्राइसेस को फिक्स किया गया था। तो लोगों के और आर्मीज़ के द्वारा मतलब उनके सपोर्ट के लिए जो प्राइसेस फिक्स किए गए थे, इसके अलावा एक <clears throat> मेजर रीज़न ये भी था कि मंगोल इन्वेजन हो रहा था और मंगोल इन्वेजन से मतलब लीजिए Delhi Sultanate को बचाने के लिए अलाउद्दीन को चाहिए था एक लार्ज आर्मी, और एक लार्ज आर्मी के लिए क्या था कि अगर एक लार्ज आर्मी को एम्प्लॉय कर लेते हैं तो उनको खाना पीना और खर्चा देना पड़ेगा भाई, सैलरी देना पड़ेगा, तो इससे क्या होगा कि अलाउद्दीन का ट्रेजर बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। ठीक, तो उसने क्या किया <clears throat> कि प्राइसेस को कम कर दिया तो उनकी सैलरीज भी कम हो गई, तो अलाउद्दीन का ख़जाना भी कम खर्चा होगा। तो इस फ़ायदे के लिए उसने क्या किया, प्राइसेस को लो, है ना, लोअर किया, ठीक है, और फिक्स किया। अब ध्यान दीजिए कि आखिर ये सब चीज़ करने की ज़रूरत क्या है, क्योंकि उस टाइम पे आर्मीज़ जो थी ना वो टर्किश आर्मी थी, और ज़्यादा क्योंकि मेजोरिटी टर्किश सोल्जर्स थे, तो टर्किश आर्मी के जो लोग हुआ करते थे वो इसको एक जेंटलमैन का प्रोफेशन समझते थे कि मस्त कमाई होगी, है ना, मस्त ज़िंदगी जीना है, तो अब ज़्यादा सैलरी दे नहीं सकते तो प्राइसेस को कम कर दीजिए, कम सैलरी में वही चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। तो अलाउद्दीन ने ये एक काम किया है ना, प्राइसेस को फिक्स किया, और दूसरा काम किया उसने लैंड रेवेन्यू को, जो दोआब रीजन है आपको पता ही होगा है ना, दोआब जो गंगा यमुना दोआब वाला रीजन है, बहुत ही फर्टाइल लैंड का रीजन है इंडिया में। ये जो रीजन है यहाँ पे <clears throat> जितने भी लैंड रेवेन्यू आएंगे वो हाफ होंगे प्रोड्यूस के, जितने उपज होगा उसका आधा होगा, ये होगा रेवेन्यू। और ये डायरेक्ट दिया जाएगा स्टेट को, किसी के थ्रू नहीं दिया जाएगा, डायरेक्टली पे करना है है ना स्टेट को। <clears throat> अब क्योंकि फूड ग्रेन्स का रेगुलर सप्लाई होना है तो इसके लिए पीजेंट्स को है ना मजबूर किया गया कि किया गया कि आप अपना प्रोडक्ट बंजाराज को है ना सस्ते दामों में बेचें। बंजाराज जो थे वो मर्चेंट समझ लीजिए, इधर से उधर जाते थे है ना। बंजाराज जो है ऐसे किसानों से फसल खरीदते थे और फिर मार्केट में जा कर के बेचते थे फिक्स्ड प्राइस में, ठीक है। और ये जितने बंजाराज थे इन, ये रजिस्टर्ड हुआ करते थे, इनको है ना इनका पूरा फैमिली डिटेल एड्रेस सब रख, रख है ना, हिसाब रखा जाता था। क्योंकि अलाउद्दीन का है ना ये पॉलिसी था कि जितने भी मर्चेंट्स और बंजाराज इन्वॉल्व होंगे, जितने भी शॉपकीपर्स होंगे, उन सब का डिटेल होना चाहिए, उन सब की फैमिली का भी डिटेल होना चाहिए, और फैमिली को भी है ना किसी भी वायलेशन के लिए है ना रिस्पॉन्सिबल माना जाता था। तो अगर कुछ गलत होगा तो आप भी मरेंगे, आपकी फैमिली भी मरेगी, इस डर से ज़्यादा कोई उछल कूद कर नहीं सकता था, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा स्टेट ने बहुत सारे गोदाम बनाए है ना, वेयर हाउसेज बनाए ताकि ये फूड ग्रेन्स को स्टोर स्टोर कर सकें, और जब फेमीन आए, भुखमरी आए, या मान लीजिए कि फसल ख़राब हो जाए है ना, तो फसल का जो शॉर्टफॉल हो जाए सप्लाई का है ना, उस टाइम पे ये जो वेयर हाउसेज में जमा किए हुए फूड ग्रेन्स हैं इनको रिलीज़ किया जाए ताकि फेमीन से बचा जाए और जो रेगुलर फूड सप्लाई है उस चेन को मेंटेन रखा जाए। तो ये जो एग्रीकल्चरल रेवेन्यू था, ये फैसला किया गया था कि ये कैश में ही दिया जाए, ठीक है। इससे फ़ायदा क्या हुआ कि कैश में लैंड रेवेन्यू सॉरी जो एग्रीकल्चरल रेवेन्यू था उसकी वजह से अलाउद्दीन अपने सोल्जर्स को कैश में पे करता था, ठीक है। तो इस कैश में पेमेंट से क्या फ़ायदा हुआ कि अभी हम लोग देखेंगे कि आगे भी हम लोग पढ़े हैं कि दूसरे सुल्तान जो कैश में पेमेंट नहीं कर रहे हैं उनको क्या मुसीबत का सामना करना पड़ा है और अलाउद्दीन को इससे है ना क्या फ़ायदा हो रहा है। तो ये पहले सुल्तान थे जिन्होंने ये फ़ैसला किया कि सोल्जर्स को कैश में क्या कहते हैं कि पेमेंट जाएगा और जो रेवेन्यू होगा वो कैश में आएगा। That means कि सोल्जर्स को कैश में पेमेंट बहुत इससे पहले भी राजा ने किया, लेकिन लैंड रेवेन्यू ये जो सॉरी जो एग्रीकल्चरल रेवेन्यू है ये कैश में पेमेंट लिया जाएगा। ये पहले सुल्तान थे जिन्होंने ऐसे किया, राजा नहीं सुल्तान, आप याद रखिएगा सुल्तान बोलने का मतलब Delhi Sultanate के जितने सुल्तान हुए उसमें पहले, अब तक के सारे राजाओं में इंडिया की बात नहीं कर रहे हैं, दिल्ली सुल्तान के सुल्तान में पहले सुल्तान थे जिन्होंने ये फैसला किया, ठीक है। <clears throat> जितने प्राइसेस थे सबको फिक्स किया गया। तो कॉस्टली आइटम्स के प्राइसेस को फिक्स क्यों किया गया भाई, फिर वो कॉस्टली कैसे हुआ? <laughs> कॉस्टली आइटम मतलब जो मन में आया उतना दाम, लेकिन कॉस्टली आइटम्स के प्राइसेस को इसलिए फिक्स कर दिया गया। हालांकि सुल्तान के ज़रूरी नहीं था कि ये करें, लेकिन सुल्तान का ये मानना था कि इनके भी दामों को अगर नहीं कंट्रोल करेंगे तो ओवरऑल क्या होगा कि बाकी सारे, है ना, जितने भी चीज़ों के प्राइसेस हैं उन सब को भी ये क्या करेगा, हैम्पर करेगा, दिक्कत करेगा, और है ना इन सभी के प्राइसेस को इन जनरल ये क्या करेगा, अफेक्ट करेगा, इसलिए इसके भी दाम को फिक्स कर दिया जाए। ठीक, अलाउद्दीन जो था वो पहला मोनार्क था जिस, है ना, सल्तन Delhi Sultanate का, जिसने इस बात पे जोर दिया कि जो दोआब का रीजन है वहाँ पे जो लैंड रेवेन्यू होगा ना वो इस बेसिस पे लिया जाएगा कि कितना लैंड कल्टीवेशन के अंदर है, जितने लैंड पे खेती होगा, जिसके अंदर जितना लैंड वो उतना हमको पेमेंट करेगा। ये नहीं कि हाँ भाई पीजेंट से इतना परसेंट लेंगे और जो ज़मींदार हैं, जो नोबल्स हैं उनसे इतना लेंगे, नहीं, जितना ज़मीन कल्टीवेट हो रहा है उसका आधा, उस पर जितना उपज हो रहा है उसका आधा दिया जाएगा। ठीक है, तो ये क्या दिखा रहा है, ये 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 दिखा रहा है कि Alauddin Khalji जो था वो जो चाहता था, है ना, जो इस रीजन में, दोआब के रीजन में जितने भी ज़मींदार थे जिनको, है ना, खुद सी और मुकद्दम कहा जाता था, ये हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे कि खुद मुकद्दम में क्या डिफरेंस है। अभी हम लोग यहाँ पे बस ओवरऑल लैंडलॉर्ड ही मान के चलिए इन दोनों को, है ना। ये उतना ही पेमेंट करें जितना अदर्स कर रहे हैं, that means कि रेवेन्यू सिस्टम में बराबर का पेमेंट होना चाहिए। इसीलिए इन खुद और मुकद्दम्स को मिल्च कैटल, जो दूध, है ना, दूध देने वाली जितने भी मवेशी है उस पर भी टैक्स देना पड़ता था, और जो हाउसेस था उस पर भी टैक्स देना पड़ता था, जैसे बाकी लोग दे रहे हैं आप भी दीजिए, आप कोई, है ना, आ, आ, मून से आए हुए नहीं है, ठीक है। तो सबसे बराबर टैक्स लिया जाए, और इन सब के पावर को कंट्रोल में रखने के लिए अलाउद्दीन ने ये पॉलिसी निकाला था। ठीक है, और ये जो डायरेक्ट कलेक्शन है लैंड रेवेन्यू का, कि हम कैश में डायरेक्ट कलेक्ट करेंगे, तो इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे फ़ायदा ये होता है कि सारी चीज़ें लेन देन जो होती हैं वो फाइनल रहती हैं, कहीं भी कुछ बच, है ना, फिर क्या कहते हैं कि दिक्कत आने की प्रॉब्लम्स ज़्यादा क्रिएट होने के <clears throat> chances नहीं होते हैं। अब ये जो पॉलिसी है ना डायरेक्ट कलेक्शन का, इसमें गड़बड़ हो सकता है, ये फेल कर सकता है और ये सक्सीड भी कर सकता है। डिपेंड किस पे करता है, अमील्स पे या जो लोकल ऑफिशियल्स हैं, है ना, इन पे डिपेंड करता है। अगर ये घुसखोरी कर लेंगे तो ये जो पॉलिसी है ये फेल कर जाएगा। तो इसके लिए क्या किया अलाउद्दीन ने, इन लोगों को काफ़ी सैलरी दिया ताकि ये मज़े से ज़िंदगी काटें, क्योंकि घुसखोरी तब आता है ना जब आपका सैलरी कम होता है, आप अपने ख्वाहिशों को पूरा नहीं कर पाते, तो आप दूसरे तरीके से कमाते हैं ताकि अपने बीवी बाल बच्चे की ख्वाहिशों को और अपने ख्वाहिशों को पूरा कर सकें। ठीक है, एक छोटा सा प्यून जो है वो घुसखोरी इसलिए करने लग जाता है, चाहे वो कॉलेज का हो, है ना, गवर्नमेंट का हो, कहीं का भी, एक छोटे लेवल का नौकर जो है वो इसलिए घुसखोरी करने लग जाता है क्योंकि उसको चाहिए होता है घर बनाना, उतना सैलरी में वो घर बना नहीं सकता पूरी ज़िंदगी की नौकरी में, घर बनाए कि बेटा को पढ़ाए कि बेटे की शादी करे, तो वो घुसखोरी करता है। तो अलाउद्दीन ने क्या किया कि ऐसे जो ऑफिशियल्स थे उनको इतना सैलरी दिया कि उनको घुसखोर मतलब मज़े से ज़िंदगी कटे, घुसखोरी करने की ज़रूरत ही नहीं पड़े। लेकिन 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 याद रखिए, उसके बाद भी अलाउद्दीन ने ये ध्यान में रखा कि इन सब के अकाउंट्स को बार बार बहुत स्ट्रिक्टली चेक किया जाए, कहीं कोई घुसखोरी तो नहीं हो रहा है। और जैसे ही होगा तो आपको पता होगा कि उनको भी मारेंगे, उनके फैमिली मेम्बर्स को भी मारेंगे। तो एक तो वो डर, ऊपर से इतना पैसा कि मज़े में रहें, और फिर उसके बाद शांत नहीं हो जाना कि हाँ अब तो नहीं होगा, नहीं, बल्कि उसको चेक करते रहना। जो हिस्टोरियन है बरानी tughlaq dynasty के टाइम के, और जिन्होंने हिस्ट्री मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री लिखा है Khaljis का और Tughlaqs का, वहाँ से हम लोगों को बहुत कुछ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जानने को मिलता है। इन्होंने लेकिन ये क्या है ना, इनका जब आप पढ़िएगा बुक, मैंने पहले ही बताया कि इनका बुक में जो व्यूज़ है वो आपको एकदम ऐसा लगेगा रेडिकलाइज्ड है, है ना। बरानी ये लिखते हैं कि जितने भी मेजर्स अलाउद्दीन ने लिया है ना, मतलब जितने भी पॉलिसीज़ बनाए, वो ये ध्यान में रखते हुए रख किया कि जो हिंदूज़ हैं ना उनके खिलाफ ये सारे के सारे है ना, जो जितना ये पॉलिसीज़ है वो उनके खिलाफ होना चाहिए। लेकिन हमको पता होना चाहिए क्योंकि जितना एम्पायर था और उसमें मेजोरिटी जो पॉपुलेशन थी वो हिंदूज़ की थी, तो ऑब्वियसली जो अमीर होंगे गरीब होंगे सब में नंबर जो होगा हिंदूज़ का ज़्यादा होगा, ठीक है। हाँ, प्रोपोर्शन वाइज गरीब मुस्लिम्स कम रहे होंगे है ना, अमीर मुस्लिम ज़्यादा रहे होंगे प्रोपोर्शन वाइज, क्योंकि ऑब्वियसली जो रूल था वो मुस्लिम डायनेस्टी का रूल था, तो मुस्लिम्स फेवर हुए होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी सारे हिंदू गरीब थे, हिंदू में भी ज़मींदार थे, हिंदू में भी नोबल्स थे, है ना, हिंदू भी बहुत सारे राजा थे जो अधीन थे, तो ऐसा तो नहीं कि गरीबी रही, है ना। तो नंबर वाइज देखा जाए तो नंबर वाइज तो ज़्यादा ही रहे होंगे क्योंकि मेजोरिटी पॉपुलेशन है, तो ऑब्वियसली अमीरों की भी मेजोरिटी रही होगी। तो अलाउद्दीन का जो ये जो मेजर्स था बरानी के हिसाब से था कि हिंदूज़ को इतना गरीब कर दो कि वो खाने को तरसें ये सब करके, लेकिन ऐसा नहीं। अगर ऐसा हुआ होता तो कहीं ना कहीं हम लोगों को रिबेल के बारे में पता चलता कि हाँ भाई धर्म के बेसिस पे रिबेल हुआ Alauddin Khalji के खिलाफ। लेकिन धर्म के बेसिस पे किसी भी ना के राजपूत रूलर्स, राजपूत जहाँ पे थे वहाँ पे, ना ही <clears throat> जहाँ पे मेजोरिटी पॉपुलेशन हिंदू की थी वहाँ पे, ना ही जहाँ पे पॉपुलेशन मुस्लिम की ज़्यादा थी वहाँ पे, कहीं भी धर्म के बेसिस पे रिबेल हुआ ही नहीं। जो भी रिबेल हुआ वो इसके लिए हुआ कि भाई हम अपना जिएंगे, और वो जनरली राजा ने किया, पब्लिक ने नहीं किया, पब्लिक रिबेलियन नहीं देखने को मिला। तो बरानी का ये जो बात है ये झूठ साबित होता है। हाँ, लेकिन ये ज़रूर था अलाउद्दीन के इन सारे पॉलिसीज़ का इफेक्ट किस पे जा रहा था, सब पे जा रहा था। जो प्रिविलेज सेक्शंस हैं, है ना, जो ज़मींदार हैं उन पे नकेल कसना, उनको कंट्रोल करने वाला था। आप भी दीजिएगा, आपको ना ताना, आप कोई बहुत बड़े राजा नहीं है कि आप जो टैक्स है उसमें कम टैक्स दीजिएगा, ज़मीन सबसे ज़्यादा आपके पास है, टैक्स सबसे कम आपसे लें, नहीं, बराबर दीजिएगा। आपके पास सौ गाय है जो दूध देती है उस पर टैक्स दीजिए, उतना ही दीजिए जितना एक गरीब ना चार गाय पे दे रहा है, दो गाय पे दे रहा है। तो सेम टैक्स लिया। तो प्रिविलेज सेक्शंस को बहुत ज़्यादा अमीर नहीं होने देने के लिए ये पॉलिसीज़ थे, ठीक। अब ये क्लियर नहीं है कि ये जो मार्केट रेगुलेशंस जो दिल्ली में लगाए गए, क्या वो सिर्फ दिल्ली में लगाए गए या एम्पायर के दूसरे टाउन्स में भी लगाए गए। तो वो जनरली ऐसा माना जाता है कि क्योंकि आर्मी जो है वो सिर्फ दिल्ली में स्टेशन नहीं थी, सिर्फ दिल्ली में नहीं रहती थी, दूसरे दूसरे बड़े शहरों में भी थी, तो ऑब्वियसली वहाँ भी अप्लाई हुआ होगा। और प्लस बरानी कहते हैं कि दिल्ली में जो भी चीज़ होता था वो बाकी सारे शहरों में भी अप्लाई किया जाता था। तो इस हिसाब से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ठीक है, बहुत बढ़िया बेसिस पे नहीं हुआ होगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा तो ये चीज़ें अप्लाई हर टाउन्स पे हुई होंगी एम्पायर के अंदर, ठीक। <clears throat> ये कॉमन लॉजिक है, इसके लिए प्रूफ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बहुत स्ट्रिक्टली नहीं रहा होगा क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ सुल्तान नहीं है, लेकिन गवर्नर्स के अंडर उन सारे टाउन्स में भी ये अप्लाई हुआ होगा, ठीक है। तो जो मेजर्स अलाउद्दीन के द्वारा लैंड रेवेन्यू सिस्टम में लिए गए हैं, है ना, वो हम लोग देखते हैं कि बाद में उनके सक्सेसर्स जो आए हैं, है ना, उन, उन उनको भी ये लैंड रेवेन्यू सिस्टम में ये जो पॉलिसी है वो फ़ायदा देता है। और काफ़ी बाद जो शेर शाह सूरी हैं और जो अकबर है, इनके है ना रूल के अंदर भी हम लोगों को जो रिफॉर्म्स देखने को मिलता है, है ना, वो भी मतलब इसी बेसिस पे, इसी पॉलिसीज़ का बेस रहता है। बाकी थोड़ा मोटा थोड़ा मोटा चेंज करके उसको बेहतर करके जो रिफॉर्म्स हैं वो <clears throat> शेर शाह सूरी और अकबर अपने रेन में, अपने शासनकाल में लाते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे मोहम्मद तुगलक के एक्सपेरिमेंट्स के बारे में, ठीक है। मोहम्मद तुगलक जो था, Muhammad bin Tughlaq, वो बहुत ही है ना रिलीजियस और फिलोसॉफिकल आदमी थे, ठीक, और ओपन माइंड, मतलब रीजनिंग के साथ और ओपन माइंड, मतलब क्रिटिकल एंड ओपन माइंड रखते थे। कहने का मतलब फंडामेंटलिस्ट नहीं थे, लॉजिकल थे। जो चीज़ें उनको लॉजिक को अपीयर कर रही हैं वो है ना उसको वैल्यू देते थे और बहुत ही खुले मिजाज के थे, ये उनका नेचर था। और वो ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ जो मुस्लिम मिस्टिक्स थे, जो मुस्लिम थियोलॉजिस्ट थे, कहने का मतलब मौलाना मौलवी, इन सब से बात करते थे, बल्कि वो हिंदू योगी से भी बात किया करते थे। जो जैन सेंट्स थे, जैसे कि जीना प्रभा सूरी, है ना, इस टाइप के बहुत सारे जैन सेंट्स और हिंदू योगी से भी बात करते थे धर्म के ऊपर, बाकी चीज़ों के ऊपर। तो इससे बहुत कुछ वो सीखते भी थे, ठीक। उन्होंने जो अपने गवर्नमेंट के अंदर है ना जो हाई ऑफिसर्स था वो इस बेसिस पे नहीं दिया था कि हाँ ये टर्किश नोबल्स हैं इसकी फैमिली को दिया जाए, बल्कि वो इस बेसिस पे दिए थे कि किसके अंदर कितना मेरिट है, बिना है ना ये देखे कि वो नोबल फैमिली से बिलोंग करता है या नहीं। अब इसका फ़ायदा भी है नुकसान भी है, आगे देखेंगे, ठीक है। तो <clears throat> इनका नेचर क्या था, बहुत ही हेस्टी था, बहुत ही जल्दबाजी और बहुत ही इम्पेशेंट, मतलब तुरंत तुरंत फैसला लेते थे और फिर उस फैसले से फ्रूट नहीं निकल रहा, फल नहीं उसका सही आ रहा, तो उसको बदल देते थे। तो इम्पेशेंट भी थे और हेस्टी भी थे, इसीलिए इनके ज़्यादातर एक्सपेरिमेंट जो हैं वो फेल कर गए। हालांकि वो एक्सपेरिमेंट आगे चल के बहुत फ़ायदा दे रहा है, ठीक है, अभी इनको नुकसान कर दिया, लेकिन आगे चल के जो रूलर्स आ रहे हैं उन सबको फ़ायदा दे रहा है, इनको नुकसान कर गया। इसलिए इनको इल स्टार्ड आइडियलिस्ट कहा जाता है, क्योंकि आइडियलिज्म पे ये बिलीव कर रहे थे। इनके जितने पॉलिसी पॉलिसीज थे वो रियलिटी से दूर आइडियलिस्टिक व्यूज़ पे दिख रहे थे, है ना, और बुरी तरीके से फेल कर गए, लेकिन हालांकि आगे चल के चमके, तो इसीलिए इल स्टार्ड आइडियलिस्ट कहा जाता है। ठीक, बहुत अब इनका जो रेन स्टार्ट हुआ ना, बहुत ही कह सकते हैं कि पनौती के साथ स्टार्ट हुआ, इन पे लांछन भी लगा। इन्होंने क्या किया, जब इनके फादर Ghiyasuddin Tughlaq जो है बंगाल के कैंपेन से बंगाल को जीत करके वापस आ रहे थे ना, तो उनके स्वागत के लिए क्या किया, बहुत ही जल्दी में, एकदम बिना मजबूती चेक किए हुए बहुत जल्दी में एक वुडन पवेलियन बनाया, ठीक है, ताकि सुल्तान का, है ना, सुल्तान के लिए एक बढ़िया रिसेप्शन हो सके, ठीक है। तो वो पवेलियन बना रहा, और जब जो एलिफेंट्स कैप्चर किए गए थे वो, है ना, इस पवेलियन पे परेड किए गए, तो वो ये पवेलियन कोलैप्स कर गया और सुल्तान उसी के नीचे दब के मर गए, Ghiyasuddin Tughlaq. तो बहुत लोगों ने ये भी इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने अपने पिता को मारा ताकि थ्रोन पे बैठे, जबकि ऐसा नहीं हुआ होगा, क्योंकि ऐसा नहीं कि बाप बेटे में बनती नहीं थी, ये आयर एपेरेंट थे, ठीक है, ये आराम से, और गियासुद्दीन और Muhammad bin Tughlaq के बीच में अनबन नहीं था, ठीक है, दोनों के बीच में बहुत अच्छा रिलेशन भी था बाप बेटे का। अब अनफॉर्चुनेट ना थे बेचारे, बदकिस्मत थे। अभी हम लोग देखेंगे कितना बढ़िया बढ़िया पॉलिसी आया, लेकिन सब फेल हो गया क्योंकि किस्मत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनका जो सबसे कह सकते हैं कि मोस्ट कंट्रोवर्शियल स्टेप था वो ये था कि उन्होंने दिल्ली से कैपिटल को शिफ्ट कर दिया देवगीर। देवगीर देवगिरी है अभी के ज़माने में, ठीक है, जो मॉडर्न इंडिया उसमें देवगिरी ही, पुराने टाइम पे मेडिवल सॉरी मेडिवल टाइम पे देवगीर था, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, देवगीर में कैपिटल शिफ्ट कर दिया, ठीक है, जिसका नाम बदल दिया गया दौलताबाद। वो क्यों किया, क्योंकि साउथ का जो रीजन है ना, उस पर कंट्रोल बनाए रखने के लिए उन्होंने साउथ के रीजन में एक कैपिटल अपना कैपिटल शिफ्ट कर दिया। आगे देखेंगे हम लोग तो हुआ क्या कि जब ये इन्होंने कैपिटल शिफ्ट किया तो इन्होंने अपने जितने भी ऑफिसर्स थे और जितने भी लीडिंग मैन थे, जितने भी सूफ़ी सेंट्स थे, उन सबको ऑर्डर दिया कि आप देवगिरी शिफ्ट कर जाएं, ठीक है।
लेकिन जो बाकी पॉपुलेशन है उनके शिफ्टिंग का कोई भी प्लान, किसी भी तरह का कोशिश जो है अटेम्प्ट नहीं किया गया। दौलताबाद जो था, ये जो देवगीर था, दिल्ली से 1500 किलोमीटर दूर था। मायने रखता 1500 किलोमीटर, अभी के ज़माने में मायने रखता, उस टाइम पे तो ट्रेन भी नहीं था भाई, हम्म। तो बहुत मायने रखता है। तो मोहम्मद तुगलक ने हालांकि रोड तो बनाया, दिल्ली से लेकर के दौलताबाद तक का रोड बनाया है ना, और रोड के है ना आसपास जो है बहुत सारे रेस्ट हाउसेस भी उन्होंने इस्टेब्लिश किए, ताकि जो मुसाफिर हैं, जो ट्रैवल करें, उनको दिक्कत ना हो, यहाँ पे वो आराम करें, ठीक है, सफ़र से थक जाएं तो आराम करें। लेकिन बहुत सारे लोग जो है वो मर गए है ना <clears throat> इस सफ़र को तय करते करते, और जो गर्मी उनको झेलना पड़ा, ठीक, क्योंकि नॉर्थ साउथ का जो क्लाइमेट है वो बदल जाता है, तो इस चक्कर में बहुत सारे लोग मरे भी, ठीक है। कुछ सालों बाद मोहम्मद तुगलक को यह एहसास हुआ कि जैसे दिल्ली में रह करके साउथ के रीजन को कंट्रोल करना मुश्किल होता है, वैसे ही साउथ में रह करके दिल्ली जो नॉर्थ का रीजन है उसको कंट्रोल करना मुश्किल है। तो वापस से उन्होंने क्या किया, जो कैपिटल है वापस से कुछ साल बाद दिल्ली शिफ्ट कर दिया, ठीक है। देखिए ये हेस्टी था, बहुत जल्दी फैसला लिया और है ना बहुत इम्पेशेंट थे, बहुत जल्दी फ़ायदा नहीं दिखा तो वापस दिल्ली शिफ्ट कर दिया, ठीक है। अब ये जो मूव है, है ना, ये इनको इस टाइम पे तो कोई फ़ायदा नहीं दिया, लेकिन इससे क्या हुआ कि जो एग्जॉडस हुआ, एग्जॉडस आपको पता है लार्ज नंबर में लोगों का पलायन होना, वो एग्जॉडस कहलाता है। अब ये जो एग्जॉडस हुआ, पहले नॉर्थ इंडिया से शिफ्ट हो गया साउथ इंडिया कैपिटल, तो यहाँ के लोग उठ करके उधर गए, ठीक है, कुछ वहीं जब वापस शिफ्ट हुआ तो कुछ लोग वहीं रह गए। तो इससे क्या हुआ, नॉर्थ साउथ के बीच में है ना जो कम्युनिकेशन है वो इम्प्रूव हुआ, कल्चर्स मिक्स हुए ना, तो नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के और क्लोज आया। तो इनको तो फ़ायदा नहीं दिया, लेकिन आगे जो है एक बॉन्ड दोनों के बीच में डेवलप हो जाता है और जो आगे जो डायनेस्टीज़ आएंगे उनको फ़ायदा देता है। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इनका जो एक्सपेरिमेंट था वो था टोकन करेंसी को लेकर के। अब क्योंकि सिल्वर और गोल्ड उस टाइम पे बहुत कम थे, तो गोल्ड का तो करेंसी उतना नहीं चल रहा था, सिल्वर करेंसी चल रहा था। तो सिल्वर का क्या हुआ ना कि मार्केट में जो वर्ल्ड मार्केट है उसमें हो गया शॉर्टेज, ठीक है। तो चाइना में ऑलरेडी जो मंगोल रूलर थे कुबलई खान, है ना, और जो ईरान के मंगोल रूलर थे है ना गज़न खान, इन दोनों ने सक्सेसफुली एक्सपेरिमेंट किया हुआ था टोकन करेंसी को लेकर के। तो इन्होंने भी क्या किया, इंडिया में टोकन करेंसी का एक्सपेरिमेंट किया। कहने का मतलब इन्होंने एक ब्रॉन्ज का कॉइन बनाया जिसका सेम वैल्यू रखा जो एक है ना सिल्वर टाका का था, क्योंकि उस टाइम पे टाका चल रहा था है ना इन Delhi Sultanate के अंदर, तो सिल्वर टाका का ही वैल्यू के बराबर एक ब्रॉन्ज का है ना करेंसी बनाया।
ताकि यहाँ चल सके। लेकिन अब ये तभी नहीं चल पाता। मान लीजिए कि मैंने क्या किया कि लोहा का एक टुकड़ा निकाला, बोला कि ये आज से करेंसी रहेगा, इसका जो है एक रुपये के बराबर होगा, ठीक। लेकिन जो पुराना करेंसी है और जो नया करेंसी है, इन दोनों को सिर्फ गवर्नमेंट ही निकालेगा तब तो उसकी वैल्यू रहेगी। आसपास जो लोग हैं वो भी अगर इसको बनाने लग जाएं, क्योंकि ब्रॉन्ज एक कॉमन मेटल है तो सब लोग इसको फोर्ज करने लग जा रहे थे। तो हुआ क्या कि गवर्नमेंट जो है इस चीज़ को, है ना, ये जो आ, ये जो मेटल करेंसी था इसको फोर्ज करने से रोक नहीं पाई, जिसकी वजह से जो नया करेंसी था इसका वैल्यू जो है मार्केट में कम हो गया। तो ये जो करेंसी था टोकन करेंसी, ये डिवैल्यूड हो गया बहुत ज़्यादा ही मार्केट में। तो ये फैसला फिर उनको वापस लेना पड़ गया, ठीक है। और हुआ क्या कि बरानी कहते हैं कि जो दौलताबाद था, है ना, उसके बाहर, कैपिटल के बाहर बहुत मान लीजिए कि इन कॉइन्स का बड़ा बड़ा ढेर पड़ा रहता था, ठीक है। और आज भी हम लोगों को ऐसे बहुत सारे कॉइन्स जो है एक्सकेवेशन में देखने को मिले जो ब्रॉन्ज के बने हुए थे और जो तुगलक हैं, मोहम्मद तुगलक, उनके रेन के टाइम का है, ठीक है। तो समझ रहे कितना जल्दी ये फैसला ली। फैसला बहुत अच्छा था, लेकिन उससे पहले इनको तैयारी करनी थी कि भाई यही चीज़ हमको करना पड़ेगा, लोगों को फॉर्ज करने से रोकना पड़ेगा, तभी वैल्यू होगी इसकी। ये सब चीज़ सोचे बिना डायरेक्ट फरमान जारी किए, फैसला आया, उसके बाद फेलियर हो गया, वापस ले लिए, ठीक है, और उतना ब्रॉन्ज भी बर्बाद हो गया। खैर, तो इसी बीच क्या हुआ कि मंगोल्स जो हैं उनका हमला हुआ, है ना। जो राजा थे मंगोल्स के वो थे तर्मा शिरीन, माफ़ कीजिएगा आर मिसिंग है, जो तर्मा शिरीन थे, है ना, मंगोल के रूलर, उन्होंने हमला किया, सिंध के तरफ से एंट्री लिया, सिंध पे हमला किया। और हाँ, जो मोहम्मद तुगलक का जो रेन था उसका शुरू का साल की बात कर रहे हैं, बात के नहीं। मोहम्मद तुगलक जब गद्दी पे बैठे तो शुरू के साल में ही तर्मा शिरीन का हमला हुआ सिंध में, और उसका जो फोर्स था वो मेरठ तक आ गया। मेरठ जो है दिल्ली से कुछ किलोमीटर दूर है, ठीक है, आ, उतना हमको तो अंदाज़ नहीं है, लेकिन आई थिंक ना चालीस पचास किलोमीटर होगा दूर, और क्या, तो इतना ही किलोमीटर दूर है, यहाँ तक उसका फौज आ गया, ठीक। तो Muhammad bin Tughlaq जो है आर्मी लेकर के पहुँचे और झेलम के पास जो है मंगोल की आर्मी को हरा दिया, बुरी तरीके से हराया। और है ना, हराने के बाद उनको पीछे ढकेला भी, और इतना पीछे ढकेला कि कालानौर पे भी इनका रूल हो गया, हथिया लिया इन्होंने। और एक टाइम पे कहा जाता है कि पेशावर तक, इंदस के पीछे है ना, पेशावर तक इनका रूल इस्टेब्लिश हो गया था Muhammad bin Tughlaq का, ठीक है। देवगीर से वापस आने के बाद मोहम्मद तुगलक ने ये सोचा कि अब हम गजनी और अफ़गानिस्तान को ऑक्यूपाई करेंगे। कहने का मतलब बहुत हो गया डिफेंस, मंगोल से बहुत डिफेंस कर लिया, अब ऑफेंस होगा, है ना, अब उनका हम हथियाएंगे, है ना। तो इसके लिए उन्होंने एक लार्ज आर्मी को रिक्रूट करना स्टार्ट कर दिया। लेकिन क्योंकि टोकन करेंसी फेल हो गया, तो टोकन करेंसी के फेल होते ही, है ना, ये जो जो आर्मी थी जो रिक्रूट हो रही थी, इसको डिसबैंड कर दिया गया, क्योंकि आपके पास सिल्वर टाका उतना है नहीं, ठीक है, कि आप इतनी बड़ी आर्मी को पाल सकें, और ब्रॉन्ज जो है ना उस वो मार्केट में डिवैल्यू हो गया है। तो फिर ये जो प्रोग्राम था इनका Muhammad bin Tughlaq का, ये है ना आ, फेल हो गया। तो देखिए कितना बढ़िया ये चीज़ था कि हमने हम इस पोजीशन में आ गए थे कि अब हम डिफेंस नहीं कर सकते, अब मंगोल को हरा रहे हैं तो सीधे हरा करके उनका भी हथियार लेते हैं, क्योंकि उनको वो आर्मी लेके आए, उनको यहाँ हरा दिए थे, उनके छोटे छोटे प्रोविंसेस को हम ख़त्म कर सकते हैं, पूरा का पूरा उड़ा सकते हैं। तो बहुत बढ़िया था। अगर टोकन करेंसी चल जाता तो इनके पास एक बड़ी आर्मी होती और जो Delhi Sultanate था वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को भी अपने सिक्योर कर लेता। तो इसकी वजह से जो आगे तिमुरी, जो कुछ साल बाद तिमुर का हमला होने वाला है, वो शायद प्रिवेंट हो सकता था। लेकिन खैर बहुत जल्दी जल्दी फैसला लेते हैं, इस चक्कर में ये जो फैस, जो फैसला था इनको बैकफायर कर गया और ये आर्मी को डिसबैंड करना पड़ गया। Muhammad bin Tughlaq ने कराची ले एक्सपीडिशन भी किया था, मिलिट्री एक्सपीडिशन था, है ना, मतलब मिलिट्री को लेकर के, आर्मी को लेकर के वो कुमाऊं हिल्स में गए, और जो हिमालयाज़ का है, है ना, ठीक है, इस रीजन में गए और वहाँ के आसपास के छोटे छोटे जो रूलर्स थे उनको हराया। हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये चाइना की तरफ से जो हमला था, है ना, उसको कह सकते हैं कि रोकने के लिए ये ऐसा किए थे, बट ऐसा कोई प्रूफ नहीं कि किस वजह से, लेकिन जो भी हो ये कराची एक्सपीडिशन हुआ कुमाऊं हिल्स की तरफ, ठीक है। शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा सक्सेस मिला और धीरे धीरे क्या हुआ कि आर्मी रास्ता भटक गई और आर्मी पीछे मतलब इस लड़ाई को करते करते बहुत ज़्यादा ही है ना अंदर चली गई और जो अपर जो हिमालय है आपको पता होगा धीरे धीरे वो इनहॉस्पिटेबल हो जाता है, रहने लायक नहीं होता है। तो आर्मी वहाँ तक चली गई और फिर डिज़ास्टर हो गया। कहा जाता है कि दस हज़ार सैनिक में से दस ही बच करके वापस आए। तो ये ऑब्वियसली एक ऐसा नहीं कि गिन के ही हुआ होगा, लेकिन ये बता रहा है कि कितने आर्मी गए और कितने लोग बच करके आए। तो एक तरह से एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर हुआ। ठीक इसी के बाद मोहम्मद तुगलक ने फिर एक एक्सपीडिशन किया कंगरा हिल्स को लेकर की तरफ और फिर हिल रीजन्स को पूरा का पूरा फुल्ली सिक्योर कर लिया। तो ऐसा नहीं कि जो कराची एक्सपीडिशन है वो पूरा पूरा घटिया था, नहीं, जो कराची एक्सपीडिशन था वो भी रिजल्ट दिया कि जो राजास थे वो सबमिट किए, जो हिली राजास थे हिली रीजन्स के उन्होंने सबमिट किया। तो पूरा का पूरा ये जो है ना हिल रीजन से अगर कोई ख़तरा था तो उसको पूरा इन्होंने सिक्योर कर दिया, राजास को हरा के अपने अधीन ले लिया। ठीक, चलिए अब एक और प्रॉब्लम इनकी देख लेते हैं कि हुआ क्या कि जब ये शुरू शुरू में राजा बने, मतलब इनके शासनकाल के बिगिनिंग ईयर्स की बात करें तो इस टाइम पे एक बहुत ही है ना सिवियर फेमीन आया। ठीक है, इससे पहले ये बता दें कि शुरू शुरू में जब इनका जो रेन स्टार्ट हुआ था एकदम शुरू में ना, तो मतलब ये फेमिन से पहले हुआ क्या कि एक पीजेंट का रिवेलियन हुआ, टैक्स को लेकर के जो पीजेंट पीजेंट्स थे उनका रिबेलियन हुआ गंगेटिक दोआब में के रीजन में, ठीक है। और इस रिबेलियन में क्या हुआ कि जो पीजेंट्स थे वो गांव छोड़ के भाग गए। तो मोहम्मद तुगलक ने क्या किया कि इन सबको खदेड़ के पकड़ा और पकड़ के उनको पनिश किया, बहुत हार्श पनिशमेंट दिया, ठीक है। तो खैर इसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे आगे चल के एक बहुत ही सिवियर फेमीन आया और इसने ये जो दोआब का रीजन है यहाँ पे आया है ना, भुखमरी आया है ना, जो कि ऑलमोस्ट छः सात साल तक चला है ना, हाफ अ डजन ईयर्स तक चला और कई सारे लोग जो हैं इस फेमिन में मारे गए दिल्ली में, ठीक है। भुखमरी हुआ, यहाँ पे उपज ज़्यादा नहीं हुआ, तो दिल्ली पूरा का पूरा इन्हीं के फूड सप्लाई पे बेस्ड था, तो फूड वहाँ पहुँचा नहीं, तो दिल्ली में भुखमरी हो गया और इतना ज़्यादा लोग मरे कि दिल्ली का हवा जो है उसमें पूरा का पूरा समझ लीजिए कि बीमारी फैल गया, पेस्टिलेंशियल हो गया, नाक देने लायक नहीं। इस वजह से सुल्तान को दिल्ली छोड़ के भागना पड़ा और कन्नौज है ना, दिल्ली से सौ मील सौ मील की दूरी पे कन्नौज के आसपास है ना, गंगा नदी के किनारे स्वर है ना, स्वर्गद्वारी करके एक कैंप बनाया उन्होंने और वहाँ ढाई साल तक वहाँ वो रहे। और जब ये हवा जो है साफ़ हो गया तो ढाई साल बाद सुल्तान वापस दिल्ली आए। वापस आने के बाद उन्होंने एक सेपरेट डिपार्टमेंट को इस्टेब्लिश किया और स्टार्ट किया है ना। इस डिपार्टमेंट का नाम था दीवान अमीर कोही, ठीक। दीवान अमीर कोही जो डिपार्टमेंट था इसका काम ये था कि जो दोआब रीजन है वहाँ पे आप कल्टीवेशन को बढ़ाएं और बेहतर करें, बढ़ाएं और बेहतर, याद रखिएगा, ठीक है। दोआब के रीजन को कई सारे ब्लॉक्स में बांटा गया और हर ब्लॉक्स को एक ऑफिशियल के अंदर डाल दिया गया ना, उसके देख रेख में रख दिया गया, जिसका जिस ऑफिशियल का काम क्या था कि जो कल्टीवेटर्स हैं, जो किसान हैं, उनको लोन दे है ना, कर्जा दें और टाइम पे है ना जो है उनको माफ़ी भी मिला, ऐसा नहीं है, ठीक है, कर्जा दें और उनको ये सिखाया जाए कि सुपीरियर क्रॉप्स को उगाएं, ठीक है। जैसे जहाँ पे आप बार्ली उगा रहे हैं वहाँ पे गेहूँ उगाएं, जो लोग गेहूँ उगा रहे हैं है ना वो उसको बदल करके शुगर केन उगाएं, जो शुगर केन उगा रहे हैं उसको बदल करके खजूर, अंगूर, इन सबको उगाएं। मतलब हाई है ना जो कह सकते हैं कि जिसके अंदर न्यूट्रिएंट कंटेंट हो उसको उगाएं, ताकि कम में भी लोगों ज़्यादा लोग फेड कर सकें, ठीक। तो एक तो सुपीरियर क्रॉप्स ये हो गया कल्टीवेशन इम्प्रूव करना, दूसरा ज़्यादा एरिया तक हम खेती कर पाएँ तो एक्सटेंड करें है ना, लोन दे करके है ना, ये भी ये जो पॉलिसी उन्होंने वो लाया।
तो ये जो एक्सपेरिमेंट था ये भी फेल कर गया। लीजिए कितना बढ़िया मतलब पॉलिसी था, लेकिन फेल कर गया। क्यों? क्योंकि जो लोग उन्होंने चुने वो इनएक्सपीरियंस थे और बेईमान थे, लोन के पैसे को खुद हड़प गए, ठीक है। और इनएक्सपीरियंस जो डिसऑनेस्ट नहीं भी थे वो इनएक्सपीरियंस थे कि ये एक्चुअली कैसे करना है। तो जो लोन दिया वो भी फेल हो गया और जो कल्टीवेशन इम्प्रूव करना था वो भी नहीं हो पाया। तो इनएक्सपीरियंस और डिसऑनेस्टी की वजह से ये एक्सपेरिमेंट हो गया फेल, ठीक है। तो अब देखिए, अब हम लोग वापस नोबिलिटी पे आते हैं। ये सारा एक्सपेरिमेंट फेल हो गया जितना भी हम लोगों ने देखा, ठीक है। हालांकि आगे चल के ये सब बाद में रूलर्स जो हैं, जैसे देखिएगा आगे चल के जितने भी रूलर्स आए उन्होंने इनके कुछ पॉलिसीज़ में रिफॉर्म्स ला ला के और ये चेक कर करके नहीं लोग ऑनेस्ट मिल जाएं, एक्सपीरियंस्ड लोग को ही ये काम दे, तो बहुत फ़ायदा हुआ, ठीक है। तो इनका जो पॉलिसीज़ था, जो रिफॉर्म्स था, वो भले ही फेल हुआ हो लेकिन आगे चल के बहुत फ़ायदा देगा, इनको नहीं दिया लेकिन, ठीक है। अब कितना बढ़िया इन्होंने ये नोबिलिटी में ये बेसिस रखा था कि जिसके पास मेरिट होगा वो आगे बढ़ेगा। हालांकि हम देख रहे हैं कि जितना भी एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं सब में जब बेईमान और इनएक्सपीरियंस लोग आ गए हैं, ठीक है। तो <laughs> ये बहुत आयरनी है। खैर, इन्होंने ये जो अपना नोबिलिटी चुना कि मेरिट के बेसिस पे, मतलब आप किसी नोबल फैमिली से बिलोंग नहीं कर रहे हैं तो भी आप, है ना, ऑफिसर्स जो ऑफिस ऑफिसेज होंगे वो संभाल रहे होंगे। तो इनकी जो नोबिलिटी थी वो इस वजह से कई डाइवर्जेंट सेक्शंस के थे, कुछ तुर्क्स थे, कुछ नॉन तुर्क्स थे, कुछ हिंदूज थे, है ना, राजपूत्स थे, कुछ इंडियन मुस्लिम्स थे, कुछ कन्वर्ट्स थे, तो एक मिक्स था, है ना। तो पूरा का पूरा जो नोबिलिटी था उसमें बहुत सारे डाइवर्जेंट सेक्शंस के लोग थे, है ना। जबकि जो पुराना जो नोबिलिटी था चहलगानी, आपको पता होगा चहलगानी टर, जो टर्किश नोबल्स थे उनका ग्रुप था, तो उनके बीच बॉन्ड था। तो यहाँ पे क्या हुआ ना कि डाइवर्जेंट सेक्शन होने की वजह से सबका अपना अपना चॉइस अलग अलग, तो किसी भी तरह का जो कोहेशन, एक दूसरे से जुड़ाव है नोबल्स का, है ना, वो नहीं था, ना ही किसी भी तरह का सुल्तान की तरफ जो लॉयल्टी है, है ना, आ, वो था। तो इस वजह से क्या हुआ, नोबल्स का इनको कोई सपोर्ट नहीं मिला और बहुत बुरी तरीके से इनका एक्सपीरियंस फेल हुआ। अब इतना बड़ा एम्पायर है, ठीक है, तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेगा रिबेलियन करने का। इसके अलावा इनका जो बहुत, है ना, जल्दी गर्म हो जाने का टेम्परामेंट है और बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पनिशमेंट देने का टेम्परामेंट है, ये इन रिबेलियंस को के अपॉर्चुनिटीज़ को और बढ़ा दिया है ना। तो इस इस वजह से हम लोग देखते हैं कि Muhammad bin Tughlaq के रेन में दिल्ली एम्पायर अपने जेनिथ पे है, जेनिथ मतलब टॉप मोस्ट पॉइंट पे, है ना। तो Delhi Sultanate का जेनिथ भी इन्हीं के टाइम पे आया और Delhi Sultanate का डिसइंटीग्रेशन का स्टार्ट भी, बिगिनिंग भी इन्हीं के रेन से हुआ, ठीक है।
अब हम लोग पढ़ेंगे डिसइंटीग्रेशन और डिक्लाइन जो है Delhi Sultanate का। इसमें हम लोग फिरोज़ है ना Feroz Shah Tughlaq के बारे में पढ़ेंगे और फिर जो सक्सेसर आगे के जो सक्सेसर्स हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो मोहम्मद तुगलक के रेन का जो लेटर हाफ है उसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक्सपेरिमेंट फेल हो गए और नोबिलिटी में किसी भी तरह का कोहेशन और लॉयल्टी नहीं होने की वजह से, और इतना बड़ा एम्पायर था तो कई सारे रिबेलियंस स्टार्ट हो गए, है ना, एक के बाद दूसरे रिबेलियन लगातार स्टार्ट हो गए। अब क्योंकि किसी नोबल पे उनको भरोसा नहीं था, है ना, कर भी नहीं सकते थे, लॉयल्टी नहीं थी, है ना, तो इस वजह से क्या हुआ कि उन्हीं को अपनी आर्मी लेकर के एक जगह से दूसरे जगह भागते रहना पड़ा रिबेलियन को दबाने के लिए। तो इस चक्कर में क्या हुआ, उनकी आर्मी जो है वो ख़त्म होती चली गई, ठीक है, कुछ वहाँ मरे, कुछ वहाँ मरे, वन आफ्टर अनदर रिबेलियन आप एक सुल्तान खुद क्रश करना चाहेगा तो नहीं होगा। होता क्या था कि चीफ्स हुआ करते थे, नोबल्स हुआ करते थे, तो उनके अंडर एक आर्मी गई, उनके अंडर, तो हर रीजन में है ना रिबेलियन को दबा दिया जाता था। अब ये बेचारे अकेले कितना घूमते, तो इस वजह से है ना इनकी आर्मीज ख़त्म होती चली गई, ठीक। जैसे कि जैसे ही साउथ गए वहाँ के रिबेलियन को दबाए, वहाँ से आते ही दो भाई थे, हरिहर और बुक्का, इन दोनों ने एक रिबेलियन फिर से स्टार्ट कर दिया। और बाद में हम लोग देखते हैं ये चेक नहीं हुआ, ये रिबेलियन को क्रश नहीं किया गया। बाद में ये इन्होंने एक है ना प्रिंसिपैलिटी वहाँ पे इस्टेब्लिश कर ली जो आगे चल करके एक्सपेंड हुआ और है ना विजयनगर एम्पायर के नाम से हम लोग इसको पढ़ेंगे। Delhi Sultanate के बाद है ना ये इस साइड साउथ में विजयनगर एम्पायर का इस्टेब्लिशमेंट हुआ। फिर डेक्कन के रीजन में हम लोग देखते हैं कि कुछ नोबल्स जो हैं वो एक साथ मिल करके एक प्रिंसिपैलिटी को इस्टेब्लिश करते हैं, है ना, दौलताबाद जो देवगिर है उसके आसपास, और यही आगे बढ़ करके हम लोगों को बहमानी एम्पायर देखने को मिलता है, ठीक। बंगाल भी क्या हुआ, अपने आप को इंडिपेंडेंट है ना घोषित कर लिया, लेकिन अवध, गुजरात और सिंध रिबेलियन होने के बावजूद क्रश कर दिया गया और Delhi Sultanate के अंदर ही रहा। सुल्तान जो सुल्तान थे Muhammad bin Tughlaq, वो सिंध के रिबेलियन को दबाने के टाइम पे है ना क्रश करने के बाद सिंध में ही उनका डेथ हो गया, ठीक है। सुल्तान के डेथ के बाद उनके जो कज़िन थे Feroz Shah Tughlaq, उन्होंने गद्दी संभाली और उन्होंने जो पॉलिसी उनकी थी उन्होंने वो ये पॉलिसी अडॉप्ट किया कि हम नोबल्स को अपीज़ करेंगे, आर्मी को अपीज़ करेंगे और जो थियोलॉजियंस हैं उनको अपीज़ करेंगे। That means कि हम थियोलॉजियंस जो मान लीजिए धर्म से रिलेटेड जो मौलवी हो गए है ना उस टाइम पे जो होंगे उनको, आर्मी को और जो नोबल्स हैं उनको खुश करना चाहेंगे। <clears throat> ये इनकी पॉलिसी थी। इसके अलावा हम उतने ही रीजन पे अथॉरिटी रखेंगे जितना को हम दिल्ली से आसानी से कंट्रोल कर पाएँ, मतलब जितनी चादर उतने पैर फैलाएंगे, ये इनका सोच था, ठीक है।
इस वजह से क्या हुआ, धीरे धीरे जो एम्पायर अपने आप, एम्पायर के जो पार्ट्स अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित किए, मस्त सोते रहे कि नहीं भाई हाँ ठीक है, हम दिल्ली से उसको कंट्रोल भी नहीं कर सकते थे, जाने दो, ठीक है। इन्होंने दो एक्सपीडिशंस किया बंगाल में, बट फेल हो गया। बंगाल जब अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित किया तो ये गए उसको रश करने के लिए, लेकिन दो बार इनका एक्सपीडिशन बंगाल में फेल हो गया, तो इसलिए उन्होंने किसी भी तरीके का कोई अटेम्प्ट फिर नहीं लिया बंगाल को अपने अधीन लाने में। सेम उन्होंने क्या किया, साउथ में भी और दक्कन के रीजन में भी, जो डेक्कन में आगे चल के बहमानी एम्पायर बनेगा और साउथ में विजयनगर एम्पायर बनेगा, तो शुरू में जो Muhammad bin Tughlaq के बाद जो रिबेलियंस थे उसके ख़िलाफ़ भी इन्होंने है ना किसी भी तरह का कोई अटेम्प्ट नहीं लिया, ठीक। इन्होंने उड़ीसा में हमला किया और वहाँ पे लूट, है ना, मतलब जितने भी रिच टेम्पल्स थे है ना उसको लूटा, तोड़ा फोड़ा, लेकिन किसी भी तरह का एनेक्सेशन नहीं किया। मतलब जाजनगर को, उड़ीसा का जो कैपिटल था, ठीक है, उस पूरे के पूरे रीजन को है ना लूट तो लिया लेकिन एनेक्स नहीं किया, क्योंकि उसको फिर रूल करना दिक्कत हो जाता है इनके लिए दिल्ली से, इसलिए उन्होंने लूट पाट किया, वापस लेकर के आ गए, ठीक। पंजाब हिल्स के रीजन में जो कांगड़ा रीजन है उसमें उसके खिलाफ भी इन्होंने एक मिलिट्री एक्सपीडिशन किया, सक्सेसफुल रहा, लूट मार के वापस आ गए, ठीक है। गुजरात और थट्टा के रीजन में जो रिबेलियन हुआ उसको भी इन्होंने क्रश कर दिया, और ये तो रूल में, रूल के अंडर था ही इनके, तो कोई दिक्कत नहीं था, ठीक। अब हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से इन्होंने जो नोबिलिटी थी, आर्मी था और जो थियोलॉजियंस था उनको है ना अपीज़ किया, खुश किया, ताकि है ना हम मजबूत रहें, ठीक है। उनका अपने हिसाब से काम करना था। खैर, ये जो ऑफिसेस थे, जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेस थे है ना, और, और जितना भी चीफडम था, इक्ता था, आपको पता होगा चीफडम जो होता है जो Delhi Sultanate के अंदर, उसको इक्ता कहते थे। तो इक्ता था, इस इन दोनों पोस्ट को इन्होंने हेरिडिटरी बना दिया, ठीक है। कहने का मतलब अगर मान लीजिए एक आदमी है, वो चीफ है, इक्ता का मान लीजिए होल्डर है, या मान लीजिए कि किसी ऑफिस को होल्ड करता है, तो जब वो मर जाएगा तो उसका बेटा, और अगर बेटा ना हो तो उसका दामाद। तो इस टाइप से क्या किया हुआ कि हेरिडिटरी बना दिया ऑफिसेस को। तो इस वजह से क्या हुआ कि सुल्तान अब डिपेंडेंट हो गया एक नैरो ओलिगार्की पे, एक ग्रुप ऑफ पीपल पे ही डिपेंडेंट हो गया अपने पावर के लिए, ज़रूरत पड़ेगी उन्हीं का मदद चाहिए होगा, और वो डिपेंडेंट हो गया फुल्ली ठीक है। उन्होंने ये जो हेरिडिटरी का प्रिंसिपल था ये सिर्फ और सिर्फ इन, ऐसा नहीं कि ये नोबल्स के लिए रखा, बल्कि आर्मी में भी लगा दिया कि हाँ भाई जो आर्मी फिट नहीं है, जो सोल्जर्स है ना फिट नहीं है, वो रिप्लेस कर सकते हैं अपने बेटा और दामाद के थ्रू, ठीक है। मतलब आर्मी में जो फौज में जो गए वो सोल्जर अगर नहीं फिट हुए लड़ाई के लिए, वो हट गए, उनके उनके जगह पे उनका बेटा या दामाद आ गया, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने सोल्जर्स को कैश नहीं पे किया, बल्कि लैंड रेवेन्यू दिया, लैंड रेवेन्यू का असाइनमेंट दिया, जिसको वो कलेक्ट करते थे, है ना, शुरू शुरू में तो देखने में ठीक लगा कि मस्त एकदम आर्मी जो है लैंड रेवेन्यू से कमाएगा, कैश की कोई ज़रूरत नहीं है, लैंड हो सकता है ज़्यादा उपज देगा कई बार, ठीक है, तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, अच्छा लगा। लेकिन अब आप सोचिए कि वॉर का टाइम है और सोल्जर्स को अपना सैलरी लेने के लिए गांव जाना पड़ रहा है, अलग अलग गांव से रेवेन्यूज़ कलेक्ट कर रहे हैं, तो फिर क्या फ़ायदा, फिर वहाँ हमला हो रहा है, वो वही मजनू भाई वाला डायलॉग है ना, गोल बंदूक में गोली भरते रह जाएगा, कोई गेम बजा देगा, वही वाला हालत हो जाएगा सुल्तान का, ठीक। तो ये नुकसान हो गया इसको, ठीक। अब इस चीज़ के लिए ये हो सकता था कि जो सोल्जर है वो ठीक है खुद नहीं जा करके किसी एक मिडिल मैन बिचौलिए को हायर कर ले कि तुम मेरा जो है ये पूरा एरिया में मेरा जो रेवेन्यू होगा वो मेरे अंदर आता है, हम कलेक्ट करेंगे, वो मेरा सैलरी है तो तुम कलेक्ट कर लो। तो इसके बदले में वो ऑब्वियसली एक तिहाई लेता होगा मिडिल मैन, तो सैलरी तो कम हो गई ना, ठीक है। तो ये तो नुकसान वाला बात हो गया। तो Feroz Shah Tughlaq ने आर्मी को खुश कर दिया, नोबल्स को खुश कर दिया। अब देखते हैं हम लोग थियोलॉजियंस को कैसे खुश किया। Feroz Shah Tughlaq ने है ना अपने आप को एक ट्रू मुस्लिम किंग घोषित कर दिया है ना, और कहा कि मेरे अंदर जो रूल है वो ये जो स्टेट है Delhi Sultanate है, ये इस्लामिक स्टेट है, एक ट्रूली इस्लामिक स्टेट है, ये घोषित किया, ठीक है। उसने थियोलॉजियंस को अपीज़ कर दिया, लेकिन याद रखिए उसने कभी भी थियोलॉजियंस को रूल करने नहीं दिया। कहने का मतलब आप नहीं बताएंगे हम क्या फ़ैसला लेंगे, हम हैं, ठीक है, हम रूलर हैं, आपका काम अपना है, मेरा काम अपना है। तो उसने कभी डिक्टेट नहीं करने दिया किसी भी पॉलिसीज़ को कि ये पॉलिसीज़ आप अपनी तरफ से बताएं कि कैसा होना चाहिए, नहीं, ये पॉलिसीज़ हम देखेंगे, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखिए, इसी टाइम पे जिजिया जो है एक सेपरेट टैक्स हो जाता है। देखिए यहाँ पे हम कंसेप्ट समझा देते हैं आपको। जिजिया टैक्स जो ना हम लोगों ने सुना होगा कि वो दाढ़ी नहीं रखने पे हिंदुओं से लिया जाता था, ऐसा नहीं है। जिजिया टैक्स था सिक्योरिटी टैक्स, कहने का मतलब जो नॉन मुस्लिम्स हैं, क्योंकि दो तरह का टैक्स लिया जाता है, मुस्लिम से लिया जा रहा था एक तरह से जो आ, कहा जाता है शरिया लॉ के अंदर मुस्लिम्स के द्वारा दिया जाता है कि आपको ढाई परसेंट अपने कमाई का जो आपके पास स्टोर्ड है उसको आप देंगे लोगों के बीच में, मतलब एक कह लीजिए कि टैक्स दीजिएगा गवर्नमेंट को, वो बांटेगी गरीबों में गरीबों में। तो ये था मुस्लिम्स के लिए। और उससे कम परसेंटेज था जिजिया, जो कहा जाता था कि जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनको प्रोटेक्शन, तो कहने का मतलब उनकी प्रोटेक्शन, उनका लाइफ का प्रोटेक्शन, उनके फैमिली का प्रोटेक्शन, उनके कैटल्स का प्रोटेक्शन, इन सबको मिला करके जिजिया टैक्स हुआ करता था। तो ये दाढ़ी नहीं रखने का टैक्स नहीं था, अगर किसी को ये गलत फहमी है तो वो भूल जाइए, ठीक है। ये दाढ़ी रखने का टैक्स नहीं था, ये नॉन मुस्लिम्स को ये टैक्स दिया जाता था न लिया जाता था उनसे कि इसके बदले हम आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं आपके धर्म का। तो ये एक तरह से आयरनी है। हालांकि शरिया में कहा, जो शरिया लॉ होता है उसमें कहा जाता है कि आप जो भी मुस्लिम रूलर है, जो भी मुस्लिम स्टेट है, इसका ये हक बनता है कि अपने कंट्री में, अपने स्टेट में जितने भी नॉन मुस्लिम्स हैं उनका लाइफ और उनका रिलीजन सबको आपको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। उसके बदले में एक टैक्स है वो आप लीजिएगा जो लोगों में बांटा जाएगा। ऑब्वियसली गवर्नमेंट को काम करने के लिए टैक्स चाहिए तो वो उनसे लीजिएगा और उसी के करीब करीब टैक्स जो है वो मुस्लिम भी देंगे, है ना, जिसको आप शरिया में कुछ अलग नाम से कहा जाता है, तुमको तो उतना पता नहीं, शायद ज़कात है, ठीक है, <clears throat> वो दिया जाता है। तो जिज़िया कर जो है बढ़िया कंसेप्ट पे था, लेकिन ये आयरनी ये है कि जिज़िया कर उनके प्रोटेक्शन के लिए था, लेकिन जब लूट मार होता था, प्लंडर होता था, तो ये लोग अपने आप को जो इसको मुस्लिम स्टेट कह रहा है फिरोज शाह, बाद में फिर उसी है ना क्या कहते हैं रिलीजन के टेम्पल्स को तोड़ दे रहा है। तो बहुत ही अजीब बात था, ठीक है। खैर, तो मतलब अपने ही रूल को, जो शरिया रूल को इस्टेब्लिश करना चाह रहे हैं, उसको तोड़ भी रहे हैं अपने ही फ़ायदे के लिए। तो एक कंप्लीट इस्लामिक स्टेट नहीं था, ये सब ड्रामा हुआ, ठीक, क्योंकि थियोलॉजियंस को क्या था, खुश करना था भाई, ताकि वो सपोर्ट में रहें। लेकिन अब ये जो जिज़िया था, पहले क्या था कि शुरू में लैंड रेवेन्यू का ही एक पार्ट था, लैंड रेवेन्यू में ही जिज़िया को जोड़ करके टैक्स कलेक्ट किया जा रहा था। इस टाइम पे Feroz Shah Tughlaq के टाइम पे जिज़िया अलग कर हो गया, अलग टैक्स बन गया। सिर्फ और सिर्फ <clears throat> जो वुमेन थे, चिल्ड्रन थे और जो डिसेबल्ड पर्सन थे, उन्हीं को टैक्स से छूट मिला, बाकी सबको टैक्स देना पड़ा इस जिज़िया टैक्स से, ठीक है। उसने एक ब्राह्मण को है ना पब्लिकली जला दिया, सिर्फ ये कह इस वजह से कि वो मुस्लिम्स को जो प्रीच कर रहा था, मुस्लिम्स को अपने धर्म के बारे में बता रहा था, अपना धर्म प्रीच कर रहा था, और ये जो बात है ये शरिया के अगेंस्ट है, ये बहाना दे करके ब्राह्मण्स को आ, मतलब एक ब्राह्मण को मार दिया। ब्राह्मण्स को नहीं, एक ब्राह्मण को, हो एक पंडित जो अपना धर्म की बात कह रहा होगा मुस्लिम्स को, तो उसको मार दिया, ठीक है। इसके अलावा उसने जो ब्यूटीफुल वॉल पेंटिंग्स थे, खूबसूरत खूबसूरत जो चित्रकलाएँ होंगी उसके महल में, उसको मिटा मिटाने का ऑर्डर दे दिया, मिटवा दिया, क्योंकि इसको दिखाना था भाई जब जब कोई राजा अपने आप को इस्लामिक है ना रूलर साबित करने की कोशिश किया है, वो यही ड्रामा किया है। तालिबान ने भी यही ड्रामा किया था, और जो हम लोगों ने देखा था कि जो है ना बुद्धा का बड़ा बड़ा स्टैचू सब था, उसको तोड़वा दिया था, ठीक। तो जब भी ऐसा कोई रूलर आता है तो बहुत आर्ट के लिए भी नुकसान होता है, लोगों के लिए भी नुकसान होता है। लेकिन अब देखिए, ये तो इधर इसका एक फेस हो गया। दूसरा फेस क्या था कि इसने, ये पहला है ना सुल्तान था जिसने जो हिंदू वर्क्स थे लिटरेचर के उसको संस्कृत से पर्शियन में ट्रांसलेट करवाया, ठीक है। जितने भी म्यूज़िक के ऊपर, मेडिसिन के ऊपर, मैथमेटिक्स के ऊपर, है ना, अलग अलग साइंसेस के ऊपर जो बुक्स थे उसको पर्शियन में ट्रांसलेट करवाया। तो जो पर्शियन कंट्रीज़ है, पर्शियन लोग है, है ना, वो हिंदू कल्चर को भी जाने, है ना, जो इंडियन कल्चर था उसको जाने, इंडियन साइंस था उसको जाने, इंडियन म्यूज़िक था उसको जाने। तो ये एक अच्छा काम किया। इसके अलावा उसने कई सारे ह्यूमैनिटेरियन मेजर्स भी लिए, जैसे कि ना जो हार्श पनिशमेंट था, हाथ काट देना, पैर काट देना, नाक काट देना, आँख फोड़ देना, चोरी के लिए या ऐसे छोटे मोटे ऑफेंसेस के लिए, उसको बैन कर दिया। तो ये बहुत अच्छा फैसला किया, ठीक है। तो Feroz Shah Tughlaq ने कई सारे हॉस्पिटल्स बनाए फ्री ट्रीटमेंट के लिए गरीबों के। इसके अलावा जो कोतवाल से उनको ऑर्डर दिया कि जितने भी आपके एरिया में अनएम्प्लॉयड पर्सनस हैं उनका लिस्ट तैयार करें, उनको नौकरी दिया, ठीक है। इसके अलावा जो गरीब की बेटियां थीं उनके लिए डॉरीज दिया, ठीक है। तो कई अच्छे काम भी किए। ड्रामा में इसने बहुत सारा उल्टा सीधा भी काम किया, ठीक। इसने पब्लिक वर्क्स के लिए एक एक बड़ा सा डिपार्टमेंट बनाया जो उसके बिल्डिंग प्रोग्राम्स को देखे। इसके अलावा इसने है ना बिल्डिंग प्रोग्राम्स में जैसे कि कई सारे कैनाल्स इसने खुदवाए इरिगेशन के लिए। सबसे लंबा कैनाल जो इसने खुदवाया वो सतलज से है ना हांसी हांसी तक का था, 200 किलोमीटर लंबा था, ठीक है। बहुत सारे कैनाल्स भी इन्होंने क्या कहते हैं खुदवाए, और कैनल्स के ही वजह से कई सारे नए नए टाउन्स भी इस्टेब्लिश किए, जैसे कि हिसार फ़िरोज़ा जो अभी हरियाणा में हिसार है, है ना वो। इसके अलावा फ़िरोज़ाबाद जो कि यूपी में अभी भी है, है ना। तो ये दो है ना। इसके अलावा कई सारे न्यू टाउन्स भी बनाए जिनको कैनाल्स के थ्रू वाटर को सप्लाई किया। इसके अलावा इन्होंने अपने ऑफिशियल्स को ऑर्डर दिया है ना कि जब भी आप हमला करें तो वहाँ से जितने भी है ना हेल्दी और हैंडसम यंग बॉयज़ हैं उनको एज ए स्लेव ले करके है ना आए और मुझे दें। मतलब वो जो सल्तनत का जो सुल्तान है वो स्लेव उनका होगा। इस तरीके से उन्होंने एक लाख अस्सी हज़ार स्लेव्स जो है वो क्या कहते हैं कि जमा कर लिया, जिनको फ़िरोज़ी स्लेव्स कहते थे। इसमें से कुछ स्लेव्स को है ना ट्रेन किया गया ताकि वो रॉयल वर्कशॉप्स जो थे, जो कारखानास थे एम्पायर के अलग अलग सिटीज़ में, टाउन्स में, है ना, उनमें वो उनको एम्प्लॉय किया गया। और जो हट्टे कट्टे थे उनको है ना यूज़ किया गया सोल्जर्स की तरह, मतलब उनको ट्रेन किया गया और एक अलग है ना ग्रुप बनाया गया सोल्जर्स का, जो कि सिर्फ और सिर्फ सुल्तान से ऑर्डर लेगा और सुल्तान के ऑर्डर पे ही डिपेंडेंट रहेगा। मतलब इन समझ लीजिए कि सुल्तान ने अपना एक अलग ही छोटी आर्मी तैयार कर ली, ठीक।
देखिए, लेकिन ये जो स्लेव्स थे ना, ये इन पे भरोसा नहीं किया जा सकता था कि जो इनके जो मास्टर हैं उनके डिसेंडेंट्स, उनके वारिस के लिए भी ये लॉयल रहेंगे, तो ये भरोसेमंद नहीं थे। इसलिए क्या हुआ कि बाद में इन्होंने क्या किया, एक अपना सेपरेट है ना ग्रुप बना लिया नोबिलिटी के अलावा, और ये है ना देखेंगे आगे चल के कि ये अपना एक पपेट थ्रोन पे रखना चाहते थे, तो ये भी लड़ाई पीट में उतर गए। ठीक, फिरोज़ जो है 1388 में उनका डेथ हुआ और एक पावर स्ट्रगल स्टार्ट हो गया सुल्तान के बीच और नोबल्स के बीच, जो उस टाइम पे सुल्तान बनता है ना, और जो नोबल्स थे उनके बीच ये लड़ाई स्टार्ट हो गया। ज़मींदार और जो राजा सब थे उन्होंने इसका फ़ायदा उठाया और इंडिपेंडेंस अपने आप को है ना, इंडिपेंडेंट समझ लीजिए छोटे छोटे प्रिंसिपैलिटीज़ और छोटे छोटा स्टेट में डिवाइड कर लिया कि हम इंडिपेंडेंट हो गए बल्ले बल्ले। ठीक है, सुल्तान मोहम्मद जो थे, जो कि सन है ना फ़िरोज़ के सन थे, बेटा थे, उन्होंने फ़िरोज़ी स्लेव्स की मदद से क्या किया, अपना पोजीशन को इस्टेब्लिश किया है ना, अपना पोजीशन स्टेबलाइज किया है ना। और ये जो स्लेव्स थे ना, ये अपना थ्रोन पे अपना नॉमिनी समझ लीजिए एक पपेट रखना चाहते थे जो उनकी बात है ना माने। सुल्तान मोहम्मद जब इनकी मदद से बैठे गद्दी पे, तो सबसे पहला काम इन्होंने यही किया कि इन्होंने इन स्लेव्स को ही मारना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि ये पावरफुल हो गए थे है ना और लॉयल नहीं थे, तो इस है ना इनको मारना स्टार्ट कर दिया, कईयों को कैद कर लिया गया और बाकी सबको डरा धमका के भगा दिया गया। ठीक, तो जो फिरोज़ी स्लेव्स का दबदबा था वो हो गया ख़त्म। सुल्तान मोहम्मद और जो उनके सक्सेसर थे नसीरुद्दीन महमूद, ठीक है, इन दोनों ने बहुत कोशिश किया, लेकिन दोनों में से किसी ने भी है ना जो नोबल्स थे और जो है ना इंट्रांसिजेंट राजा थे, ढीठ राजा सब जो मानेंगे नहीं है ना, अधीन ही नहीं आ रहे थे, उन सब में से है ना किसी पे भी ये रूल अपना इस्टेब्लिश नहीं कर पाए। हालांकि नसीरुद्दीन शाह 1394 से 1412 तक आखिरी राजा रहे Delhi Sultanate के, लेकिन फिर भी इन दोनों में से किसी ने भी नोबल्स को अपने अंडर, अपने अधीन है ना नहीं ला पाई ये दोनों में से कोई भी। दो जितने प्रोविंसेस थे उनके गवर्नर्स जो हैं उन्होंने भी इसका फ़ायदा उठाया और अपना अपना एक इंडिपेंडेंट स्टेट घोषित कर दिया। ठीक है, तो अब क्या हुआ कि Delhi Sultanate धीरे धीरे एक है ना दिल्ली के आसपास के ही रीजन तक है ना सीमित हो गया। एक बहुत ही फेमस विट है, बहुत ही मजाकिया लाइन है, वो ये है कि कहा जाता है कि जो है ना ब्रह्मांड का जो राजा था उसका जो राज है वो दिल्ली से पालम तक ही है। The dominion of the lord of the universe extends from Delhi to Palam, है ना। एक ऐसी मजाक उड़ाने वाला लाइन समझ लीजिए <clears throat> इस टाइम के लिए Delhi Sultanate का।
तिमूर ने 1398 में इन्वेजन किया और दिल्ली को तबाह किया, मार काट मचाया, है ना, लूटा और बहुत ज़्यादा ही अमाउंट में लोगों को मारा, और वो लोग हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे। तिमूर, हालांकि तिमूर ने कहा था कि हम Delhi Sultanate पे इसलिए हमला कर रहे हैं क्योंकि इंडिया में बहुत सारे आइडल वर्शिप्स हैं, वर्शिपर्स हैं, मतलब मूर्ति पूजने वाले लोग हैं, उनको पनिश करने जा रहे हैं हम, ठीक है। लेकिन भैया अगर तुम उसको तुम पनिश करने आ रहे हो तो फिर तुमने मुस्लिम्स को क्यों मारा? वो तो आइडल वर्शिप नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मार काट करते वक्त, लूट मार करते वक्त तब तो तुम ये नहीं देखे थे, तो फिर ये गैस किस बात का फैला रहे हो भाई, क्यों इतना झूठ बोल रहे हो? यहाँ तक कि तिमूर ने जो लोग, जो हिंदू मुस्लिम जो जामा मस्जिद में छुप गए थे जान बचाने के लिए, जामा मस्जिद के अंदर घुस के मारा। मतलब जो कह रहा है कि हम भाई आ, मुस्लिम रूलर हैं और हिंदूज़ को पनिश करने आए हैं, वो मस्जिद में घुस रहा है, इतना बड़ा मस्जिद में घुस के और वहीं पे मार काट मचा रहा है। बताओ कि कैसा अजीब बात है कि अगर एक हिंदू रूलर बोले कि हम भाई हिंदूज़ को प्रोटेक्ट करेंगे, मुस्लिम्स को मारेंगे, और जब अटैक करे तो मंदिर को ही, है ना, अटैक कर दे भाई, मंदिर के अंदर जाके ही मारकाट मचा दे, तो ये तो अजीब आयरनी है भाई। तो उसने जो मारकाट मचाया उसमें औरत, बच्चे सब, है ना, Hindu Muslim irrespective of caste religion सबको मारकाट मचा दिया, क्योंकि ऑब्वियसली कहीं ना कहीं ट्राइबल तो खून था उसके अंदर। तिमूर लूट मार करके बहुत लार्ज अमाउंट में गोल्ड, सिल्वर, ज्वेलरी ये सब को लूट करके इंडिया से लेकर गया। और तिमूर को आपको पता होगा जब भी वो अटैक करता था किसी जगह पे तो वहाँ से सिर्फ ऐसा नहीं कि पैसा सोना यही सब लेकर के लूट के जाता था, ज्वेलरी सब, बल्कि वहाँ के बेस्ट, है ना, कारपेंटर्स, मेसन्स, स्टोन कटर्स, जितने भी आर्टिसंस होते थे बेस्ट सबको लेकर के चला जाता था। तो इंडिया पे भी अटैक किया और यहाँ के बेहतर कारपेंटर, मेसन, स्टोन कटर्स, जितने भी आर्टिसंस थे, क्राफ्टमैन थे, सबको लेकर के चला गया अपना कैपिटल समरकंद, ठीक है। समरकंद में जितने भी बिल्डिंग्स हैं, जितने भी वो जो कैपिटल के अंदर जितना भी आर्किटेक्ट है ना हम लोग को देखने को मिलता है, आर्किटेक्चर बिल्डिंग सब उस टाइम पे है ना, वो सब का सब बाहर से लूटे हुए जो आर्टिसंस हैं, जो क्राफ्टमैन हैं, उनके द्वारा बनाया गया है। कितना बेहतरीन दिमाग देखिए तिमूर का कि भाई हम किसी को एम्प्लॉय ही नहीं करेंगे, लूट के लाएंगे, है ना, और उनसे बनवा लेंगे, ठीक। तो जो तिमूर का इन्वेजन था उसको हम लोग कह सकते हैं कि जो Delhi Sultanate का जो स्ट्रॉन्ग रूल था उसका एंड है, ठीक है। हालांकि उसके बाद भी tughlaq dynasty जो है वो 1412 तक लड़खड़ाते हुए, चरमराते हुए रूल किया, लेकिन इसको ही तिमूर के इन्वेजन को ही हम लोग एंड मानते हैं। खैर, आज के लिए इतना ही। इस चैप्टर को हम लोग यहीं पे कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे किस तरीके का एडमिनिस्ट्रेशन था, किस तरीके का है ना जो पोजीशंस थे, ऑफिसेस थे Delhi Sultanate के अंदर, वो सब पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया हो Delhi Sultanate के है ना अर्लियर पीरियड के बारे में, जो 1200 से 1400 का पूरा कहानी है, पार्ट वन पार्ट टू दोनों मिला करके आपको समझ में आया हो। तो बस पढ़ते रहिए, मज़े कीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।